Hello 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 guys, good morning तो नहीं बोलूंगा मैं, गुड इवनिंग बोलूंगा। Good evening, good evening, good evening, what's up, कैसे हैं आप लोग? और आज हम मिले हैं, क्या कर रहे हैं सर? आज हम मिले हैं सर एमटीसी, बेप्स और टैक्स ट्रीटी करने। हम मिले हैं अभी रात को बारह बज के चालीस मिनट पे और हमारा टारगेट है अगले एक घंटे में हम बेप्स, टैक्स ट्रीटी और मॉडल टैक्स कन्वेंशन कर ले खत्म, राइट? बेटा वो लाइव स्ट्रीम में कुछ दिक्कत आ गई थी इसलिए ना चालू नहीं हुआ था लाइव स्ट्रीम, थोड़ा सा लेट हो गया हम, पर अब चालू हो गया है। क्या हो रहा था वो पता नहीं, वो कुछ मतलब जो मैंने मैराथन की लिंक क्रिएट की है ना उसमें ही चला गया, वो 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 लाइव हो गया था, तो वो कुछ नाटक तो हो गया। तो आप लोग बस एक काम कर देना कि अब अब वो लिंक चली गई है तो हम मैराथन की ना हम दो लिंक बनेगी हमारी अब, ठीक है। एक डीटी मैराथन है, एक international tax के मैराथन की और एक लिंक बनेगी। इलेवेंथ को international tax का मैराथन है और थर्टीन को डीटी का मैराथन है। तो दोनों लिंक खोल के आप कभी भी लाइक कर देना जब आप कर पाओ, ठीक है। चलो स्टार्ट करें। सब बच्चे लाइव आ गए हैं, जितने बच्चे लाइव आ सकते हैं अभी आ गए हैं, मतलब जो लोग प्लान कर रहे हैं, बाकी लोग वीडियो कल देख लेंगे मॉर्निंग में, कोई दिक्कत नहीं है। जितने बच्चे अभी आ सकते हैं उतने तो आ गए हैं, ठीक है। क्योंकि इतनी रात को देख रहे हैं अपन, ए क्या मैं सही देख रहा हूँ? मतलब मुझे लगा था बीस बच्चे लाइव है, बीस ही दिख रहे थे पहले, अभी इट इज कितना नाइन्टी सेवन लाइव है, ओ my God, ठीक है, मतलब बहुत बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलो okay, good good evening, good evening, good evening, बहुत बढ़िया, अच्छे से करते हैं खत्म, ठीक है। अरे रात को एकदम मजा अलग आता है, एकदम अलग ही जोश आता है रात को, खत्म करते हैं फटफट, ठीक है। देखो तीन चैप्टर है छोटे छोटे, बेप्स, टैक्स ट्रीटी और मॉडल टैक्स कन्वेंशन। इतना ही मैं जितना वीडियो में पढ़ा रहा हूँ उतना ही पढ़ना है, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। इतना पढ़ लोगे तो मोर देन सफिशिएंट है, एग्जाम में इसके बाहर कुछ नहीं आएगा, और आया भी इसके बाहर तो फिर वो भगवान के ऊपर छोड़ दो, बोलना जय श्री राम, खत्म करो उसको, नहीं देना, इससे इससे ऊपर पढ़ना भी नहीं है हमको बोलना। हम अभी जितना पढ़ने वाले उतना ही पढ़ना है और उसके अंदर आ जाएगा। पिछले तीन चार एग्जाम में इसके बाहर, पांच एग्जाम में इस बार आया नहीं कुछ भी, ठीक है। ओके, अरे वन ट्वेंटी फाइव लाइव है, क्या बात है यार, इतनी रात को दिल खुश हो गया मेरा, ठीक है। चलो तो सबसे पहले बेप्स पढ़ेंगे अपन। बेप्स क्या है, व्हाट इज बेप्स सर? देखो ये तीन चैप्टर का ना बहुत हवा बना हुआ है कि बहुत डिफिकल्ट है, कुछ भी बना दिया है, क्या है, कोई मजेदार नहीं है, एकदम ईजी चैप्टर है, फालतू चैप्टर है एकदम, ठीक है। अब ना बेप्स क्या है ना, इसको बोलते हैं sir base erosion and profit shifting. क्या बोलते हैं? Base erosion and profit shifting, ठीक है। अब ये base erosion and profit shifting होता क्या है sir? Base erosion and profit shifting होता क्या है कि यार देखो हम क्या करते हैं ना, हम एक कंट्री में से जहां टैक्स जहां टैक्स ज्यादा है उस जगह से इनकम शिफ्ट कर देते हैं अपन, कहां पे? एक ऐसी कंट्री में जहां टैक्स कम लगता है। सिर्फ ट्रांसफर प्राइसिंग वाली चीजें है ना, हाँ, पर ना ट्रांसफर प्राइसिंग में पकड़ नहीं पाती ये चीजें, इसलिए हमने क्या बनाए हैं, इसलिए हमने क्या बनाया, बेप्स, मतलब बेप्स बनाए हैं कुछ, बेप्स के कुछ एक्शन प्लान बनाए हैं। मतलब क्या है सर, जो बेस इरोड हो रहा है, प्रॉफिट शिफ्ट हो रहा है, उसके लिए हमने क्या बनाया है, एक्शन प्लान्स बनाए हैं। सर फिर से बोलो एक बार, समझ में नहीं आ रहा हमको। देखो क्या होता है, मान लो इंडिया है, दुबई है, अब दुबई में टैक्स नहीं लगता, इंडिया में टैक्स बहुत ज्यादा लगता है, तो अपन क्या करेंगे सर, इंडिया में इनकम कम कर देंगे, दुबई में ज्यादा कर देंगे। और बहुत लोग ऐसा करते हैं, बहुत लोग ऐसा करते हैं। तो इसी चक्कर में क्या हुआ कि बाहर की ऑर्गेनाइजेशन है, कौन सी, OECD, एक OECD नाम की ऑर्गेनाइजेशन है, बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, वो ये सब काम करती है। वो बोलती है हम सबके बाप बनेंगे, मतलब ऐसा गलत मत समझना ना, हम पापा बनने वाला काम कर रहे हैं, ठीक है, हम ये बताएंगे तुमको करना पड़ेगा। वो लोग बताते हैं ऊपर से बैठ के ये करो ये करो ये करो, तो हमको करना पड़ता है, ठीक है। तो OECD ने ना ये बेप्स, अब क्या हो रहा है कि अब जैसे इंडिया का ना, इंडिया में टैक्स ज़्यादा लगता है, तो यहाँ से इनकम इन लोग कम करके यहाँ बढ़ा दे रहे हैं इनकम, तो इंडिया का टैक्स बेस इरोड हो रहा है। क्या टैक्स बेस कम हो रहा है हमारा, इरोड होके कहाँ जा रहा है, दुबई जा रहा है पूरा। तो बेस हमारा इरोड हो रहा है एंड प्रॉफिट शिफ्ट हो रहा है पूरा उधर, किधर, दुबई में। तो ये सब चीज़ें रोकने के लिए क्या हुआ, ये सब चीज़ें रोकने के लिए OECD ने बोला भाई मैं बताएगा, मैं बताएगा क्या करना है। तो उन्होंने बोला हम आपको बताएंगे कि क्या करना है आपको। तो उनने कुछ ना एक्शन प्लान सजेस्ट किए। क्या किए, एक्शन प्लान सजेस्ट किए कि आप ये ये प्लान, मतलब जो हम बोल रहे हैं वो कर लो, तो आपका ना ये सब जो इरोजन हो रहा है ये सब नहीं होगा। तो ये उन लोगों ने बोला ऐसा करने। तो अब ये एक्शन प्लान है। अब ऐसे उन्होंने ना 15 एक्शन प्लान्स दिए हैं, 15 एक्शन प्लान्स। अब हमने कौन सा माना कौन सा नहीं माना देखेंगे अपन। इसमें से कुछ हमने माने हैं कुछ हमने नहीं माने हैं, ठीक है। 15 एक्शन प्लान है बेप्स के, बस खत्म, इतनी सी बात है, ठीक है। ओके ओके राइट। तो बेटा बहुत बढ़िया लग रहा है मुझे कि रात को इतने बच्चे लाइव है, ऑलमोस्ट 145 स्टूडेंट्स, 150 स्टूडेंट्स लाइव है यार, क्या बात है। जितने बच्चे लाइव बेटा लाइक कर देना चुपचाप से ना, ये वीडियो रात को ले रहे अपन, ज़्यादा पहुंचेगा नहीं कहीं कहीं, तो प्लीज़ लाइक कर देना ताकि सब जगह पहुंच जाए। आप क्या सर लाइक लाइक करने बोलते रहते हो सर, ये क्या तरीका है सर आपका? बेटा थोड़ा करना पड़ता है बेटा, रोजी रोटी का सवाल है, पेट का सवाल है, पेट का, ठीक है। चलो क्या होता है अब, बेप्स क्या है? बेप्स मतलब तुमको पता मैंने एक्शन प्लान बने हैं। सबसे पहले ना अपन एक्शन प्लान ही पढ़ते हैं। इसे कितने एक्शन प्लान है? 15 एक्शन प्लान है। तो अपन डायरेक्टली एक्शन प्लान्स पढ़ेंगे। ये जो पीडीएफ है इसमें थोड़ा एनोटेशंस किया हूँ मैंने, तो ये पीडीएफ आपको भेज दूंगा मैं, ठीक है, वो आप देख लेना, टेलीग्राम पर डाल दूंगा, ठीक है। अब बेप्स का एक्शन प्लान 1 आया, ठीक है। अब बेप्स क्या कर रहा है, बैठे बैठे ना होशियारी मार रहा है, ऑर्डर दे रहा है कि तुम ऐसा करो ऐसा करो ऐसा करो। हमारा काम है, हमको मानना ही नहीं मानना है। तो बेप्स ने एक्शन प्लान 1 बनाया और उसने बोला addressing the challenges of digital economy. उसने बोला यार डिजिटल इकोनॉमी में बहुत दिक्कत आ रही है, ये जब से इकोनॉमी डिजिटल हुई है ना, क्या हो रहा है, लोग इधर उधर बाहर बैठ के ना ट्रांजेक्शन्स कर रहे हैं और पकड़ा में नहीं आ रहे हैं, पकड़ में नहीं आ रहे हैं। क्योंकि क्या होता है कि कहीं भी <clears throat> जो टैक्स लगता है पी के बेसिस पे लगता है, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट के बेसिस पे। अब क्या हो रहा है कि कोई बंदा बाहर से बैठ के इंडिया में अगर सर्विस दे रहा है कुछ, ठीक है, ऑनलाइन सर्विस दे रहा है, तो हम तो टैक्स लगा ही नहीं पा रहे हैं क्योंकि बाहर का एनआर बंदा है।
राइट। और वो सर्विस दे रहा है, उसका इंडिया में पी है ही नहीं, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट है ही नहीं, तो हम क्या करें? तो इसने बोला ये डिजिटल इकोनॉमी जब से आई है ना, चैलेंजेस बहुत बढ़ गए हैं, तो उसको एड्रेस करो, ठीक है। ओईसीडी ने क्या बोला? ओईसीडी ने बैठे बैठे क्या बोला कि तुम्हारा जो एग्जिस्टिंग पी रूल है ना, उसमें ना एक आ, मतलब ऐसी चीज करो कि पी उसको भी कहा जाए, किसको, सिग्निफिकेंट डिजिटल प्रेजेंस को भी पी कहा जाए। परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट के डेफिनेशन में तुम सिग्निफिकेंट डिजिटल प्रेजेंस को भी लेके आओ। मतलब पी, अभी पी कैसे मानते हैं अपन, किसी का ब्रांच है, ऑफिस है, ये सब है तो पी मानते हैं ना अपन, याद है कि ब्रांच है, ऑफिस है, कोई वेयर हाउस है, तो अपन क्या बोलते हैं, ये पी है इंडिया में उसका। पर यार तुम कोई बाहर से बैठ के अगर कुछ डिजिटल कर रहा है अपने साथ, तो उसको भी तुम क्या करो, उसको पी बनाओ। पहली बात उन्होंने ये बोली, ठीक है। दूसरी बात, a virtual fixed place of business P when the enterprise maintains a website on a server of another enterprise located in a jurisdiction and carries on business through that website. आपकी वेबसाइट का सर्वर अगर इंडिया में है, मतलब इंडिया मतलब कोई भी कंट्री में, दूसरी कंट्री में, तो उसको भी वर्चुअल पी बताओ, उसको virtual fixed place of business बताओ। अगर आपकी वेबसाइट इंडिया के बाहर है, मान लो एग्जांपल दे रहा हूँ, और इंडिया में सर्वर है उसका, तो उसको virtual fixed place of business बनाओ उसको भी, ठीक है। एक फाइनल विथहोल्डिंग टैक्स लगाओ on certain payments for digital goods और services provided by a foreign e commerce provider, ठीक है। एक फाइनल विथहोल्डिंग टैक्स लगाओ और एक इक्वलाइजेशन लेवी लगाओ फॉर सर्टेन डिजिटल ट्रांजैक्शंस। तो इंडिया ने क्या किया, हमने क्या किया बताओ इसके लिए? ऐसा कुछ याद आ रहा है हमने कुछ किए क्या इसके लिए? ओईसीडी ने रिकमेंड किया तो हमने कुछ किए क्या? हाँ किए हैं सर। क्या किए बताओ, क्या किए सर? ओईसीडी ने बोला कि ये कुछ विथहोल्डिंग टैक्स लगाना है, ये ऊपर का तो ना हमने ना कुछ तो किए, पर हमने पी केस में नहीं किए, हमने क्या किया, बिजनेस कनेक्शन बना दिए, ठीक है। तो बिजनेस कनेक्शन के बारे में यहाँ तो लिखा नहीं कुछ भी, बिजनेस कनेक्शन के बारे में यहाँ तो लिखा हुआ नहीं कुछ भी, ठीक है। पर हमने क्या किया ना, हमने इक्वलाइजेशन लेवी लगाए हैं। हमने क्या किए, हमने इक्वलाइजेशन लेवी लगाए हैं, राइट। तो देखो यहाँ पे क्या किया इंडिया में, इंडिया ने फाइनेंस एक्ट 16 में चैप्टर 8 में इक्वलाइजेशन लेवी लगाया 6% और 2% अभी ई कॉमर्स भी लगा दिया, ठीक है। तीसरी बात, फाइनेंस एक्ट 20 ने 194 ओ भी इंसर्ट कर दिया, जो ई कॉमर्स ऑपरेटर काटेगा ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट का, राइट। तो ये तीन चीजें की है जिससे कि क्या होगा कि बाहर के लोगों से हम पैसा ले सकते हैं, पैसा काट सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बाकी इसने पी बनाने बोला था, अपन ने पी में कुछ नहीं किया, अपन ने बिजनेस कनेक्शन में किया है, पर वो आपको लिखना नहीं है यहाँ पे। बिजनेस कनेक्शन में सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस लेके आए ना अपन, है ना, वो भी कहीं ना कहीं अपन ने इससे आइडिया लिए हैं, पर इन्होंने पी के बारे में बोला है, परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट के बारे में, पर अपन उसको बिजनेस कनेक्शन में लेके आए हैं, इसलिए यहाँ पे इसके बारे में लिखा हुआ नहीं है।
ठीक है, तो अपन अभी क्या पढ़ रहे हैं समरी में कि भाई ओईसीडी ने क्या रिकमेंड किया, ओईसीडी जो बाहर बैठ के ज्ञान दे रहे हैं उनने क्या रिकमेंड किया, और अपन ने क्या इनकॉर्पोरेट किया income tax लॉज में, जो इंडियन टैक्स लॉज है उसमें क्या इनकॉर्पोरेट किया। ठीक है, मुझे एक बात प्लीज बता दो कि तुम्हारा समझ में आ रहा है कि नहीं तुमको। मतलब मैं, मतलब मैं अभी थोड़ा सा बहुत दिन बाद थोड़ा स्लो पढ़ा रहा हूँ। अभी क्या हो रहा है, कुछ वीडियो स्लो पढ़ाना पड़ता है, कुछ वीडियो स्पीड में पढ़ाना पड़ता है, तो ना एकदम ऐसा मिक्स मिक्स हो गया है। तो मैं इसलिए तुम लोग से मैं सिर्फ कंफर्म कर रहा हूँ, होपफुली समझ में आ ही रहा होगा, बट सिर्फ कंफर्म करो समझ में आ रहा है तो प्लीज आप बता दो यार एक बार, समझ में आ रहा है क्या? मानसी बोल रही है hats off to this guy, I cleared group 2 because of him with good score, just good efforts from him, pushes us to do a lot more. Thank you Manoj, thank मान, मानसी नहीं मनोज है, सॉरी मानसी बना Manoj, sorry Manoj, sorry sorry, thank you Manoj भाई। Speed is too slow, okay perfect, easy है नहीं तुम बताओ स्पीड सही है, समझ में आ रहा है? थोड़ा स्लो है स्पीड, थोड़ा बढ़ाऊंगा धीरे धीरे, ठीक है। Okay bit of English add करो बेटा, इंग्लिश में तो पढ़ा रहा हूँ पूरा, इससे ज़्यादा इंग्लिश नहीं कर सकता अभी फिलहाल इस वीडियो में, ठीक है। इंक्रीज स्पीड, ओके स्पीड बढ़ा सकता हूँ, थोड़ी सी स्पीड बढ़ा सकता हूँ, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं बढ़ाऊंगा, चिंता मत करो, ठीक है, थोड़ी सी बढ़ाऊंगा बस, थोड़ी सी, वो च-, मतलब तुम ही सब बोलोगे ठीक है सर, ठीक है। अब ना BEPS action plan 3, strengthen controlled foreign corporation rules, ये क्या है सर? देखो अपनी इंडिया में बाहर जो होती है, इंडिया के बाहर कुछ कंट्रोल्ड फॉरेन कॉर्पोरेशन होती है इंडिया की, मतलब इंडिया जिन पे कंट्रोल कर सकता है। अब इंडिया कंट्रोल किसमें है सर? इंडिया कंट्रोल किसमें? इसमें बोलता है सर कि CFCs are foreign subsidiaries in tax havens in which the taxpayer has controlling interest. Since tax is generally levied on distributed dividend, tax in parent country could be avoided until the tax haven country actually paid dividend to shareholders. The OECD regards CFC rules as important in tackling BEPS and has made a series of best practice recommendation in relation to building blocks of an effective CFC regime. इसमें क्या बोल रहा है ये कि भाई तुम ना सीएफसी का डेफिनेशन बनाओ, तुम्हारे मतलब तुम्हारे लिए कंट्रोल्ड फॉरेन कॉर्पोरेशन क्या है, तुम इंडिया में हो ना तो तुम्हारे लिए कंट्रोल्ड फॉरेन कॉर्पोरेशन क्या होती है ये बनाओ, ठीक है। उसके लिए कुछ एग्जेम्पशन दो, थ्रेशोल्ड रिक्वायरमेंट दो, ठीक है, उसकी इनकम पे कुछ अलग तुम बेनिफिट दो, ठीक है। तो जो चीजें तुम करोगे हम उस पर कुछ करेंगे। तो इंडिया ने क्या किया था पता है? इंडिया ने ना, इंडिया ने सेक्शन 115 बीबीडी लेके आया था। तुमको पता है सेक्शन 115 बीबीडी क्या है? 115 बीबीडी में हम जो अगर कोई फॉरेन कंपनी है जिसमें हम 26% और मोर होल्ड करते हैं, उनसे अगर डिविडेंड मिलता है ना हमको, तो 15% पे टैक्स होता था और उस पर कोई भी एक्सपेंस डिडक्शन नहीं मिलता था, राइट। ये बात तुमको याद है, ये इंडिया ने किया था। पर अब ये बेप्स एक्शन प्लान रिलेवेंट नहीं है, क्यों? क्योंकि इंडिया ने क्या किया है, 115 बीबीडी डिलीट कर दिया है। अब 115 बीबीडी इज एप्लीकेबल, एप्लीकेबल नहीं है आपको, It is no more applicable, it is no more applicable. तो 115 बीबीडी चला गया है। तो अब तुमको बस ये ध्यान रखना है कि बेप्स एक्शन प्लान 3 अब आपके इसमें एप्लीकेबल नहीं बचा, मतलब इंडियन लॉज में इनकॉर्पोरेट नहीं है। बेप्स एक्शन प्लान 3 तो वैसा का वैसा ही है। गलती से क्वेश्चन आया आपको टेस्ट करने के लिए तो आप क्या बोलना कि भैया कंट्रोल्ड फॉरेन कॉर्पोरेशन के रूल्स बनाए थे उनने, ठीक है। ओईसीडी ने क्या बोला कि आपके पास जो फॉरेन सब्सिडरीज है उसमें क्या करो आप, उसके रूल्स बनाओ, ठीक है। और उन्होंने एक बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल बनाया जिसमें डेफिनेशन बनाओ, एग्जेम्पशन दो, इनकम बनाओ उसकी, रूल बनाओ कंप्यूटर इनकम करने के, और डबल टैक्सेशन प्रिवेंट करने के लिए रूल्स बनाओ। बेसिकली ये बोला उसने, किसने, ओईसीडी ने। हमने क्या किया था, हमने पहले 115 बीबीडी बनाया था इसके लिए, पर अब क्या किया, डिलीट कर दिया। अब पर अब डिलीट कर दिया, खत्म, खत्म कर दिया, डिलीट कर दिया, ठीक है, ओके ओके, यहां तक इजी है। बेप्स एक्शन प्लान 1 किस बारे में बात करता है? बेप्स एक्शन प्लान 1 बात करता है सर कि आप वर्चुअल पी बनाओ, ठीक है, पी की डेफिनेशन चेंज करो और इक्वलाइजेशन लेवी लगाओ। हमने क्या किया, हमने इक्वलाइजेशन लेवी लगा दिया और 194 ओ लेके आ गए, बस बात खत्म। बेप्स एक्शन प्लान 3 क्या बात करता है कि कंट्रोल्ड फॉरेन कॉर्पोरेशन के बारे में नाम बताओ, उनके रूल्स बनाओ। अपन ने बनाए थे पर हम डिलीट कर दिए, अब <laughs> बनाए थे पर डिलीट कर दिए, ठीक है, ओके ओके। अब नेक्स्ट देखो बेप्स एक्शन प्लान 4। अब तुमको बहुत रिलेट होगा यहां से, देखो तुम रिलेट होगा, तुमको खुद ही रिलेट होगा, ठीक है। BEPS action plan 4, interest deductions and other financial payments, ठीक है। The common approach which directly links an entity's net interest deductions to its level of economic activity based on taxable EBITDA includes three elements: fixed ratio rule, group ratio rule, targeted rules. ठीक है, इन्होंने क्या बोले कि देखो तुम जब बाहर की तुम पेमेंट कर रहे हो, इंटरेस्ट का पेमेंट कर रहे हो किसको, अपने बाहर की ऑर्गेनाइजेशन को, तो उसके लिए कुछ रूल्स बनाओ। किस बेसिस पे? फिक्स रेशियो रूल बना दो, नहीं तो ग्रुप रेशियो रूल बना दो, टारगेट रूल बना दो। फिक्स रेशियो रूल मतलब कि तुम ना एक बेंचमार्क बना दो इबिटदा पे कि इबिटदा का इतना हम अलाउ करेंगे, ठीक है। तुम ग्रुप रेशियो रूल बना दो, क्या कि आप इंटरेस्ट एक्सपेंस डिडक्ट कर सकते हो on the position of its world wide group. आपका पूरा वर्ल्ड वाइड में जो ग्रुप है ना, पूरा वर्ल्ड वाइड ग्रुप है आपका, उसमें आपकी जो पोजीशन है उस बेसिस पे आपके अलग अलग रूल्स बनेंगे कि अगर आप इस इस पोजीशन पे हो तो आप कितना इंटरेस्ट डिडक्ट कर सकते हो, अगर आप दूसरी पोजीशन पे हो तो आप कितना इंटरेस्ट डिडक्ट कर सकते हो, ये बनाओ। या फिर आप टारगेटेड रूल्स बनाओ, ठीक है। आपको कोई रिस्क पता है कि भाई यहाँ पे रिस्क हो सकती है तो उसके रूल बनाओ कि इंटरेस्ट पेमेंट्स पे ये रूल बनेंगे। तो अपन ने इंडिया ने क्या किया है, इंडिया ने क्या किया बताओ? इंडिया ने ना ये वाला फिक्स्ड रेशियो रूल अपनाया, इबिटदा वाला, ठीक है, फिक्स्ड रेशियो रूल इबिटदा वाला बनाया है इंडिया ने, जिसमें इंडिया ने क्या फॉलो किया, तो मतलब इंटरेस्ट पेमेंट्स के लिए इंडिया ने क्या फॉलो किया है सर? इंडिया ने 94 बी फॉलो किया, याद है? इंडिया ने 94 बी फॉलो किया है, ठीक है, जिसमें इंडिया क्या करता है, 30% ऑफ इबिटदा अलाउ करता है, और एक्सेस इंटरेस्ट डिसअलाउ कर देता है, और इंटरेस्ट पेमेंट वन करोड़ से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। एक्सेस इंटरेस्ट कैसे निकालते हैं? Total interest minus thirty percent of EBITDA और interest paid to A whichever is lower, और जो एक्सेस इंटरेस्ट डिसअलाउ होता है that is carried forward for next eight years, right. तो ये क्वेश्चन आया बेप्स एक्शन प्लान फोर के बारे में, तो आप क्या बोलोगे? बेप्स एक्शन प्लान फोर में ओईसीडी ने क्या किया? ओईसीडी ने बोला कि भाई आप जो इंटरेस्ट और फाइनेंशियल पेमेंट्स है उसके रूल बनाओ। कौन सा? Fix ratio rule, group ratio rule, targeted rules, मतलब रूल बनाओ ऐसा बोला उनने। और इंडिया ने कौन सा फॉलो किया? इंडिया ने उसमें से फिक्स रेशियो रूल फॉलो किया based on EBITDA benchmark, thirty percent of EBITDA. ये बात समझी क्या? मुझे बता दो एक बार। सर ये सब चैप्टर छोड़ सकते हैं क्या? आज तक नहीं पढ़े बेटा? बेटा आज पढ़ लो, मत छोड़ो, आज पढ़ लो, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, बेप्स एक्शन प्लान फोर क्यों बना? सर इबिटदा के लिए बना, वन नाइनटी फोर बी के लिए। तो आपको याद करने का तरीका बताऊं, बेप्स एक्शन प्लान फोर और नाइन्टी फोर बी, तो फोर फोर खत्म, याद हो गया, याद हो गया, ठीक है, याद हो गया, ओके। अब देखो next, BEPS action plan five, counter harmful tax practices, ठीक है। बेप्स एक्शन प्लान फाइव में ओईसीडी ने क्या बोला कि देखो in case of R and D, जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज होती है ना, the nexus approach recommended by OECD BEPS action plan five requires attribution and taxation of income arising from exploitation of intellectual property in the jurisdiction where substantial R&D activities are undertaken instead of jurisdiction of legal ownership. देखो लोग क्या करते हैं पता है, लोग क्या करते हैं भाई, आर एंड डी वो इंडिया में करेंगे, मतलब एक कंट्री में आर एंड डी करेंगे, ठीक, किसी पेटेंट के बारे में, पेटेंट या फिर किसी रॉयल्टी, मतलब जो भी रॉयल पेटेंट वेटेंट है ना उसके बारे में उन लोग इंडिया में क्या करेंगे, आर एंड डी करेंगे, ठीक है। और टैक्स कहाँ करेंगे, उसकी इनकम टैक्स ऐसी कंट्री में करेंगे, ओनरशिप बाहर ले लेंगे, ओनरशिप बाहर ले लेंगे, ठीक है। तो ओनरशिप अगर बाहर ले लिए, ठीक है, और क्या होता है, उन्होंने बोले कि भाई ओनरशिप तुम्हारी बाहर है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का ओनर तो हम बाहर, बाहर वाले इंसान है, तो उसके हाथ में रॉयल्टी इनकम होगी, पर पूरा खर्चा आर एन डी कहाँ हुआ है, इंडिया में हुआ है। तो इन्होंने क्या बोला कि भाई जहां सब्सटेंशियल आर एन डी हुई वहां पे टैक्स लगाओ, जहां सब्सटेंशियल आर एन डी हुआ वहां पे टैक्स लगाओ। राहुल सर आए हैं, राहुल टकवानी सर, यश की thank you, thank you Rahul sir, thank you sir, ठीक है। देखो ओईसीडी ने बेप्स एक्शन प्लान फाइव में क्या बोला कि देखो भाई जहां पे भी तुम्हारा आर एन डी हो रहा है, जहां भी तुम्हारा आर एन डी हो रहा है वहां पे टैक्स लगाओ ना। मैक्सिमम जो आर एन डी हो रहा है, जहां पे तुम्हारा एक्चुअल खर्चा हुआ है वहां पे टैक्स लगाओ। तो हमने क्या बनाया, हमने बनाया उसके लिए सेक्शन 115 BBF। क्या बोलता है, रॉयल्टी इनकम 10% पे टैक्स होगी विदाउट एनी एक्सपेंसेस। कहां पे? ऐसे पेटेंट के लिए जो developed and registered in India है, जो developed and registered in India है। और डेवलप्ड इन इंडिया मतलब जिसका 75% खर्चा इंडिया में होना चाहिए, राइट राइट राइट। तो ऐसा पेटेंट के लिए हमने क्या बनाए, पेटेंट के लिए हमने रूल बनाए थे ये सेक्शन 115 BBF का, याद है तुमको? याद है, है ना? ओके, तो बेटा बहुत रिलेवेंट स्टडीज की जो पढ़ाई है ना, ये जो चैप्टर की बहुत रिलेवेंट है, अपने कोर्स से एकदम लिंक्ड है। तुम लोग वैसे ही पढ़ोगे तो ईजी रहेगा तुमको, और मैं ईजी करके दूंगा, चिंता मत करो, जितना पढ़ा उतना पढ़ लो, ठीक है? ओके, तो बेप्स एक्शन प्लान 5 के में क्या आया, 115 BBF। तो मैं ऐसा बोलूँ तुमको कि BEPS action plan 5 115 BBF 5 5, याद होगा? याद होगा? और 75% का भी 5, तो 5 5 5 ऐसे याद हो जाएगा तुमको, ठीक है? क्योंकि क्या होता है पेपर में कैसा क्वेश्चन पूछता है कि बेप्स एक्शन प्लान 5 में क्या सजेस्ट किया था और इंडिया ने क्या अप्लाई किया उसमें से, तो हम बोलेंगे OECD ने बेप्स एक्शन प्लान 5 में क्या बोला कि जहां आर एन डी हो रहा है वहीं पे टैक्स होना चाहिए। हमने क्या किया उसके लिए 115 BBF लेके आया, और 115 BBF में क्या होता है तुमको पता है, ठीक है? तुमको ऐसे लिखोगे तुमको याद आंसर में मार्क्स मिलेंगे, ठीक है? BEPS action plan 6 preventing treaty abuse, ठीक है? देखो OECD ने क्या बोला कि ट्रीटी अब्यूज होता है बहुत, ठीक है? ट्रीटी अब्यूज होता है, ट्रीटी शॉपिंग होती है, ठीक है? तो तुम एक काम करो कि तुम ना लिमिटेशन ऑफ बेनिफिट क्लॉज लाओ और प्रिंसिपल पर्पस टेस्ट क्लॉज लाओ, ठीक है? मतलब एलओबी रूल्स लेकर लिमिटेशन ऑफ बेनिफिट्स, ठीक है? क्या करते हैं लोग, ट्रीटी शॉपिंग करते हैं, ट्रीटी अब्यूज करते हैं। मतलब जैसे मान लो कि इंडिया और यूएस की ट्रीटी है कोई, और बाहर सिंगापुर का आदमी आके उसकी ट्रीटी को क्या कर रहा है, यूज कर ले रहा है, ठीक है? तो क्या करते हैं लोग, सिंगापुर के लोग आके इस ट्रीटी को यूज कर लेते हैं, उसका बेनिफिट उठा लेते हैं। तो अपन क्या करेंगे इसके लिए, ये नहीं होना चाहिए, इसलिए लिमिटेशन ऑफ बेनिफिट क्लॉज लाओ। तो इंडिया ने क्या किया, एलओबी क्लॉज लाया इंडिया मॉरिशस ट्रीटी में, ठीक है, और एलओबी क्लॉज लाया इंडिया सिंगापुर ट्रीटी में, ठीक है। तो ये तुमको पढ़ना है क्या अंदर तक, नहीं पढ़ना है, कोई काम का नहीं तो ये एक्शन प्लान 6 आएगा भी नहीं तुमको पेपर में, ठीक है। बस तुमको ये बात करना है, ट्रीटी अब्यूज के बारे में बात करता है ये, 2-3 लाइन 4 लाइन लिख लेना अगर आ गया गलती से तो, पर नहीं आएगा, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, मत, मत करना, अच्छा आएगा भी नहीं ज़्यादा, ठीक है। अब देखो BEPS action plan seven, BEPS action plan seven, prevent the artificial avoidance of P status. अब पी स्टेटस को लोग अवॉइड कर देते हैं, पी स्टेटस को लोग अवॉइड कर देते हैं। Review of definition of P, तो ओईसीडी ने क्या बोला कि भाई देखो टैक्स अवॉइडेंस के लिए ना डेफिनेशन ऑफ पी को तुम फिर से रिव्यू करो। देखो पी को क्या करते हैं लोग, अवॉइड करते हैं, ऐसे कुछ आर्टिफिशियल कंडीशंस बनाते हैं जिससे पी अवॉइड हो जाता है। मतलब तुम बोल ही नहीं पाओगे इंडिया में पी है उसका, बंदा इंडिया में काम कर रहा है पर तुम बोल ही नहीं पाओगे कि इंडिया में पी है, ठीक है। तो उन्हें क्या बोले कि भाई देखो एक तो कमीशन एग्रीमेंट्स करो, कमिश्नर एग्रीमेंट्स, ठीक है, कि बंदा जो हैबिचुअली प्ले करता है contract leading to conclusion of contract, उसको एजेंट के डेफिनेशन में लेके आओ। और दूसरा by way of fragmentation of activities, ठीक है, और introduction to of anti fragmentation rule to prevent fragmentation of functions which are otherwise a whole activity to avail benefit of exemption. अब लोग क्या करते हैं भाई देखो मेरा एक बंदा है, मैं एक एजेंट को बैठा के रखा हूँ, ठीक है, वो एक एजेंट क्या करता है, मेरे बिहाफ पे ऑर्डर लेता है या मेरे बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूड करता है और वही साइन करवाता है मेरी और वही काम करता है आगे पूरा। पर मैं क्या करूँगा, मैं ऐसा काम करूँगा कि मैं एक्टिविटीज़ फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट कर दूँगा। मतलब क्या, मैं बोलूँगा भाई तू सिर्फ पार्टी, मैं पाँच बंदे रखूँगा, पाँच बंदे, एक बंदे को बोलूँगा तू पार्टी से मिल, दूसरे बंदे को बोलूँगा तू उनको घर पे लेके आ, तीसरे बंदे को बोलूँगा तू कॉन्ट्रैक्ट की बात कर, चौथे बंदे को बोलूँगा तू साइन करने जाना, और पांचवें बंदे को बोलूँगा कि भाई तू वो कौन मेरे बिहाफ पे वो सब कर देना, मेरे को बता, बता देना वो बातें। तो मैंने पाँच बंदे रख लिया। मैं बहुत लेमेंस लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, ध्यान रखना। तो मैंने क्या किया, मैंने एक्टिविटीज़ फ्रेगमेंट कर दिया, मेरे जो काम था वो फ्रेगमेंट कर दिया। तो ऐसे में किसी बंदे को अपन एजेंट बोल ही नहीं पाएँगे, ठीक है, ठीक है। तो अपने क्या करना है, अपने को प्रिवेंट करना है फ्रेगमेंटेशन ऑफ फंक्शंस। ऐसा नहीं होना चाहिए कि फ्रेगमेंट ना हो जाए फंक्शन, ठीक है, ऐसे रूल्स बनाओ, ठीक है। तो देखो ए वाई नाइनटीन ट्वेंटी से अपन ने क्या किया, इनकी बात अपन ने क्या माने, ये फ्रेगमेंटेशन ऑफ एक्टिविटीज में तो अपन ने कुछ भी नहीं किए, पर जो कमिश्नर एग्रीमेंट्स की बात की थे इनने कि जो हैबिचुअली प्ले करता है principal role leading to conclusion of contract, वो हमने क्या किए, वो हमने बिजनेस कनेक्शन की डेफिनेशन में इंक्लूड किए क्या, बिजनेस की, बिजनेस कनेक्शन की डेफिनेशन में उसको इंक्लूड किए क्या हमने? यस सर, हमने बिजनेस कनेक्शन की डेफिनेशन बदल दी है ना, उसको इंक्लूड कर लिए। तो बेप्स एक्शन प्लान सेवन क्या बोलता है सर, वो बात करता है, है तुमको याद रखना है क्या, हैबिचुअली प्ले कॉन्ट्रैक्ट वाली बात याद रखना है, ठीक है, वो हमने इसको इसमें इंक्लूड किए हैं, प्रिंसिपल रोल जो प्ले करता है, habitually plays principal role leading to conclusion of contracts, ये हमने इंक्लूड किए बिजनेस कनेक्शन में। तो एक्शन प्लान सेवन किसका हो गया सर, एक्शन प्लान सेवन हो गया किसका, बिजनेस कनेक्शन का, ठीक है।
है ना। एक्शन प्लान सेवन होगा बिजनेस कनेक्शन का, ठीक है। अब देखो आगे देखो, action plan thirteen, BEPS action plan thirteen, re examine transfer pricing documentation. OECD ने क्या बोला? उन्होंने बोला सर एक काम करो, एक काम करो, आप क्या करो, स्टैंडर्डाइज अप्रोच करो टू टीपी डॉक्यूमेंटेशन। टीपी के डॉक्यूमेंटेशन की तुम एक अप्रोच बनाओ। क्या तुम एक मास्टर फाइल बनाओ, एक लोकल फाइल बनाओ, एक सीबीसी रिपोर्ट बनाओ। तीन बातें बोली उनने। अपन ने क्या माने? अपन ने अपने income tax में क्या माने? अपन क्या बनाते हैं, एक मास्टर फाइल बनाते हैं और एक सीबीसी रिपोर्टिंग करते हैं अपन, राइट राइट ओके। तो अपन ने क्या बोले, अपन मास्टर फाइल बनाते हैं और सीबीसी रिपोर्टिंग करते हैं अपन, है ना। ओके सर, एक लास्ट है BEPS action plan fifteen, developing a multilateral instrument. BEPS ने क्या बोला कि तुम एक एम एम एल आई बनाओ, मल्टीलेटरल इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। अब सर ये एम एल आई मतलब क्या है सर? क्या होता है बेटा, जैसे इंडिया का ना एक सौ दस कंट्रीज के साथ डी डबल ए, इंडिया का वन टेन कंट्रीज के साथ डी टी डबल ए। अब अगर कुछ क्लॉज हमको चेंज करना है, हमारे को लगता है कि भाई कि डिस्प्यूट रिजोल्यूशन के लिए या फिर ट्रीटी अब्यूज हो रहा है उसको रोकने के लिए, या फिर पी स्टेटस अवॉइड हो रहा है उसको अपन प्रिवेंट कर रहे हैं, या फिर ना हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट्स हो रहे हैं, ये तुमको समझाऊंगा क्या होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो हो रही है, मतलब गलत चीज़ें हो रही है, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम हमको कुछ रूल समझ में आए कि ऐसा कुछ कर सकते हैं हम, हमको हमारे जो भी कंट्रीज़ के साथ D T D T double A है उसको हमको चेंज करना चाहिए, ये हमको समझ में आया, ठीक है। अभी हमको समझ में आया तो हम क्या एक एक डी टी डबल ए जाके चेंज करेंगे क्या? अब पूरे एक सौ दस कंट्री के साथ है तो वो एक एक डी टी डबल ए जाके आप चेंज करोगे क्या? नहीं कर सकते, वो चेंज नहीं कर सकते आप जा जाके। तो हमने क्या किए, हमने बोले आप बेप्स क्या बोलता है भाई, तुम एक मल्टीलेटरल इंस्ट्रूमेंट बनाओ, कि एक इंस्ट्रूमेंट बनाओ, ठीक है, which will be binding on all the treaties, which will be binding on all the D T double A's, right? तो वो तुम बनाओ। तो अपन ने क्या किए, हमने वो किए, हम भी ऐसा करते हैं, हम साइन करना चालू कर दिए। अब एक तुमने बनाए document M L I multilateral instrument, जो हर एक डी टी डब्ल्यू में अप्लाई होगा आपके, और वो हमने साइन कर ले सबसे, एक इंस्ट्रूमेंट बना के। हम एक एक ट्रीटी खोल के, एक एक डी टी डब्ल्यू खोल के चेंज करते, वो तो नहीं कर सकते अपन। तो हमने क्या किए, सारी कंट्रीज के साथ एक डॉक्यूमेंट बनाया, उसमें सबसे साइन ले लिए, बात खत्म, समझे, खत्म। तो अपने एमएलआई बना लिए, खत्म, ठीक है। तो बेप्स एक्शन प्लान वन बार किस बारे में बात करता है सर? बेप्स एक्शन प्लान वन बात करता है इक्वलाइजेशन लेवी के बारे में। फोर बात करता है किस बारे में? नाइनटी फोर बी के बारे में। फाइव बात करता है वन फाइव बी बी एफ के बारे में, ठीक है। थर्टीन बात करता है किस बारे में? टीपी रिपोर्ट के बारे में। सर सेवन किस बारे में बात करता है? सेवन बात करता है सर बिजनेस कनेक्शन के बारे में, ठीक है। और इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट है, बस इतने इंपॉर्टेंट है। सिक्स वाला किस बारे में बात करते हैं मैं भी भूल गया, ये ट्रीटी अब्यूज वाला, पर इतना इंपॉर्टेंट नहीं, बिकॉज ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तुमको याद रख-, करना नहीं करना तुम्हारी मर्जी, पर याद मत करना इसको। इतने याद कर लोगे मोर देन सफिशिएंट है। कितने, ठीक है, इतने याद कर लिए मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है। अब ना तुमको एक पॉइंट बताना तुमको बस, बेप्स एक्शन प्लान सेकंड बताना तुमको मुझे, हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट्स, ठीक है। ये हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये बताना है तुमको। What is hybrid mismatch arrangement, ठीक है। अपन क्या करते हैं, a hybrid mismatch is an arrangement that exploits a difference in tax treatment of an entity और an instrument under the laws of two or more jurisdiction to achieve double non taxation. देखो अपन क्या करते हैं, दो ट्रीटी पकड़े, उसके बीच में डिफरेंस पकड़ लिए, एक गैप, वो गैप को एक्सप्लॉइट करते हैं, जिससे क्या होता है, डबल नॉन टैक्सेशन। यहाँ भी टैक्स नहीं हो रहा, वहाँ भी टैक्स नहीं हो रहा, समझ रहे हो। ऐसा वो पढ़ लिया अपन ने, पकड़ लिया अपन ने क्या, एक गैप पकड़ लिया। एक कंट्री है, ये कंट्री है, इनके बीच में क्या है, डी टी डबल ए। हमने ऐसा गैप पकड़े जिससे ना यहाँ टैक्स हो रहा है, ना यहाँ टैक्स हो रहा है, बच गया दोनों जगह, है कि नहीं। ये अपन करते हैं, इसको क्या बोलते हैं, हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट। तो बेप्स एक्शन प्लान टू क्या बोलता है कि भाई ऐसे जो हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट्स हैं इसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर दो। वो तो ज्ञान ही बांट रहे हैं ना बैठ के, वो ज्ञान क्या बांट रहे हैं, वो बोल रहे हैं भाई ऐसे कुछ जो हो रहा है उसके इफेक्ट को तुम समझो और न्यूट्रलाइज कर लो, ठीक है। तो हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट मतलब क्या होता है कि हम क्रिएशन ऑफ टू डिडक्शंस करते हैं फॉर अ सिंगल बोरोवल। हमने एक बार बोरो किया पर डिडक्शन दोनों जगह ले लेते हैं, ठीक है। Generation of deductions without corresponding income inclusion, मतलब हमने इनकम इंक्लूड नहीं किया पर डिडक्शन ले लिया, इनकम में इंक्लूड किए किए बिना डिडक्शन ले लिया, ठीक है। Misuse of foreign tax rate, foreign tax rate को मिसयूज कर लेते हैं। And participation in exemption regimes, और एग्जेम्पशन रिजाइम में पार्टिसिपेट कर लेते हैं जहां हम पार्टिसिपेट करने लायक है भी नहीं, ठीक है। तो ये चार तरीके से अपन क्या करते हैं, ये चार तरीके से अपन हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट करते हैं। अब एक्शन प्लान टू क्या है, hybrid mismatch arrangement. Action plan two क्या है, हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट, ठीक है। अब ये क्या होता है सर, ये होता है इसमें डबल टैक्सेशन को, मतलब हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट मतलब क्या होता है, double taxation achieve, double non taxation achieve करना। सॉरी सॉरी मैं स्लिप ऑफ टंग हो गया। डबल नॉन टैक्सेशन अचीव करना, ये कैसे कर सकते हैं अपन सर, दो डिडक्शन ले लेते हैं, या फिर इनकम इंक्लूड ही नहीं किया डिडक्शन ले लिया, या फिर अपन फॉरेन टैक्स रेट मिसयूज करते हैं, या फिर एग्जेम्पशन रिजाइम में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है इसलिए बताया मैंने आपको। Okay okay sir, BEPS action plan seven को आप याद कर सकते हो एजेंट बॉन्ड जीरो जीरो सेवन से। यस हाँ, बॉन्ड एजेंट जीरो जीरो सेवन है ना, ये जेम्स बॉन्ड वाला था, तो उसे याद कर सकते हो, ठीक है।
अब बेप्स चैप्टर आपका ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन देख लेते हैं बेप्स के। अच्छा, बेप्स के ना क्वेश्चन से अपन कुछ बातें समझने वाले हैं अपन, ठीक है। What do you understand by base erosion and profit shifting? Describe briefly its adverse effects. ठीक है, अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आखिरी दिन देखना है तुमको ये, ठीक है। ये भी समझा रहा हूँ तुमको, याद करा रहा हूँ मैं। बेप्स क्या होता है sir? BEPS refers to tax planning strategies that exploits gaps and mismatches in tax rules to make profits disappear for tax purposes और to shift profits to location where there is little or no real activity but the taxes are low, resulting in little or no overall corporate tax being paid. वही बोल रहा है कि तुम ऐसी जगह पे शिफ्ट कर रहे हो प्रॉफिट अपने, जिससे क्या हो रहा है, जिससे तुमको टैक्स लग ही नहीं रहा है, कम टैक्स लग रहा है, और तुम मिसमैच और गैप्स को एक्सप्लॉइट कर रहे हो। इसी को बोलते हैं भाई base erosion and profit shifting, जो मैंने समझाया आपको। अब इससे एडवर्स इफेक्ट्स क्या हो रहे हैं, अब देखो, अब एडवर्स इफेक्ट्स क्या हो रहे हैं, लॉजिकली याद करते हैं हिंदी में, थोड़ा सा समझ के तुमको याद हो जाएँगे। पहली बात देखो भाई, गवर्नमेंट के पास ना ऐसे पैसा कमा रहा है, टैक्स कम दे रहे हो आप ऐसे, और अपन छोटे लोग नहीं कर रहे हैं ऐसा, आप और मैं मिलकर थोड़ी कर रहे हैं, ये बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स कर रहे हैं, आज भी करते हैं। कितनी जगह क्या क्या होता है तुम क्या बताऊँ तुम्हें। सिंगापुर में कंपनी बनाते हैं, सिंगापुर में बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, क्रिप्टो वाले पूरे सिंगापुर से शिफ्ट कर रहे हैं। तुमको पता है दुबई में क्रिप्टो का एटीएम है, तो लोग दुबई में कंपनी बना रहे हैं, दुबई में क्रिप्टो ट्रांसफर करते हैं, वहाँ से कैश निकालते हैं। तुम मतलब दुबई में क्रिप्टो एटीएम से दिरहम्स में निकाल सकते हो पैसा। ये सब भी हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें हो रही है, ठीक है। तो ये सब होता रहता है। तो देखो गवर्नमेंट के पास क्या हो रहा है, गवर्नमेंट के पास ना रेवेन्यू कम आ रहा है, और ये सब चीज़ों से लड़ने के लिए गवर्नमेंट को हायर कॉस्ट लगाना पड़ता है टू इंश्योर कंप्लायंस। गवर्नमेंट खर्चा कर रही है कंप्लायंस पे, भाई लोग कंप्लाई करे करके, ठीक है, ओके। दूसरी बात, डेवलपिंग कंट्रीज में lack of tax revenue leads to significant underfunding of public activities, public investment that could help foster economic growth. अब डेवलपिंग कंट्रीज में अगर टैक्स रेवेन्यू कम होगा तो भाई पब्लिक एक्टिविटीज पे कम पैसा खर्चा होगा, सिंपल सी बात है। पैसा ही नहीं रहेगा गवर्नमेंट पास तो खर्चा कैसे करेगी, सिंपल, ठीक है। दूसरी बात, अब देखो, BEPS undermines the integrity of tax system as reporting of low corporate taxes is considered to be unfair, ठीक है। अब क्या होता है भाई कि यार अब तुम सोचो बड़े लोग जो है, जो बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज है, वो कम टैक्स पे कर रही है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट पास टैक्स रेवेन्यू कम आता है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, टैक्स बर्डन बढ़ाती है किस पे, लोअर लोगों पे, और अपने को टैक्स तो भरना ही पड़ता है। तो इससे क्या होता है कि इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स पे ज़्यादा पैसा वो आता है, ग्रेटर बर्डन आता है टैक्स का, कि देखो पैसा तो उतने लगने वाला है। अब गवर्नमेंट किसी ना किसी तरीके से टैक्स वसूल करती है। अब ये लो, बड़े लोग टैक्स कम पे करेंगे तो वो गवर्नमेंट क्या करेगी, इन प्राइसेस बढ़ा देगी, पेट्रोल पे टैक्स बढ़ा देगी, चीज़ों पे टैक्स बढ़ा देगी, जिससे उनको क्या चाहिए, रेवेन्यू चाहिए उनको, राइट, ओके। <clears throat> लास्ट, जो एंटरप्राइज सिर्फ डोमेस्टिक मार्केट में ऑपरेट करते हैं उनको फिर नुकसान हो जाता है ना, क्योंकि जो बड़े मार्केट में ऑपरेट करते हैं, जो ग्लोबल मार्केट में ऑपरेट कर रहे हैं, वो इसका फायदा उठा लेते हैं। अब एक एंटरप्राइज है, मेरी कंपनी है, कंपनी, अ, खंडेलवाल कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, और मैं सिर्फ इधर इंडिया में ही करता हूँ काम और इंडिया से ही काम कर रहा हूँ। मेरे बाजू में कंपनी ओबरॉय, ठीक है, ओबरॉय क्या कर रहा है, उसकी दुनिया में कंपनी है पूरी। अब मैं तो खंडेलवाल में तो मारवाड़ी आदमी हूँ, मैं घर पे यहीं पे काम करता हूँ इंडिया, इंडिया में, ठीक है। अब ये क्या कर रहा है, मैं जो चीज़ 100 की पड़ रही है मुझे, इसको पड़ रही है 90 की, क्यों? क्योंकि इसने तो उसमें क्या कर लिया, अपना टैक्स बचा लिया पूरा, तो ये 90 रुपीज़ में प्रोवाइड कर पा रहा है लोगों को, जो मैं सौ, सौ में प्रोवाइड कर रहा हूँ, 100 में, वो ये 90 में प्रोवाइड कर रहा है। कैसे कर पा रहा है? उसको टैक्स कम लग रहा है क्योंकि, राइट। तो इससे तो क्या हो रहा है, इससे ना fair competition is harmed by distortion induced by BEPS, ठीक है, ओके, है ना। तो बड़े चार पॉइंट है बस, एडवर्स इफेक्ट्स ऑफ बेप्स, तुमको मैंने हिंदी में समझा ताकि तुम, तुमको याद रहे, ठीक है। दूसरा, what are significant OECD recommendation under BEPS action plan 1 of BEPS, which recommendation has been adopted in Indian tax laws? BEPS action plan 1 में OECD ने क्या बोला और तुमने कौन सा अडॉप्ट किया, बताओ तुम, तुम बताओ। OECD ने क्या बोला ना, पी का रूल मॉडिफाई करो, virtual fixed place of business बनाओ, ठीक है, और फाइनल विथहोल्डिंग टैक्स लगाओ, ये बोला बेप्स एक्शन प्लान 1 ने। अपन ने क्या किया, अपन ने इक्वलाइजेशन लेवी लगाया ना उसके लिए, और वन नाइनटी फोर ओ लेके आया ना अपन ने। क्या बोलते, क्या बोलती पब्लिक, समझ में आ रहा है क्या, है ना, ओके, ठीक है। Question number 3, discuss the provision incorporated in income tax 1961 in line with OECD recommendation under action plan 4 of BEPS. Action plan 4 में क्या आया, क्या आया बताओ? 30% इबिटडा आया क्या? यस, 30% इबिटडा आया सर, इजी, खत्म। अब तुमको जैसे तुमको, अब जैसे तुमको कंसेप्ट समझाना है ना, तुम तुम्हारा income tax में कंसेप्ट पढ़ो, तुम समझा दो पूरा, खत्म बात। तुमको पता चलेगा कौन सेक्शन आया इससे, कौन से बेप्स एक्शन प्लान से कौन सेक्शन आया है, तुम income tax का प्रोविजन लिख दो वहां पे, खत्म बात। Describe the three tier structure for transfer pricing documentation mandated by BEPS action plan 13। Action plan 13 में बेप्स ने क्या बोला, ट्रांसफर प्राइसिंग का कौन सा डॉक्यूमेंटेशन बोला उसने? उनने 3 फाइल बोली थी, मास्टर फाइल, लोकल फाइल और कंट्री बाय कंट्री रिपोर्ट। अपन ने उसमें से क्या अपनाया, ऐसा पूछा नहीं इसमें, पर पूछेगा तो अपन ने बोलेंगे हमने मास्टर फाइल और सीबीसी रिपोर्ट अपनाया उसमें से, right, okay okay. Explain the nexus approach recommended by OECD in BEPS Action Plan 5, which has been adopted in Income Tax 1961. BEPS Action Plan 5 में क्या अडॉप्ट किया अपन ने? Section 105 BBF, 10%, patent developed and registered in India, right, है ना?
What are the ways in which hybrid mismatch arrangements are used to achieve unintended double non-taxation or long-term tax deferral? चार चीजें हैं, creation of two deductions for a single borrower, generation of deductions without corresponding income inclusions, misuse of FTC and participation tax exemption regimes. Simple. देखो छह क्वेश्चन है, इसे खत्म हो गए, क्वेश्चन खत्म हो गया, बेप्स चैप्टर खत्म हो गया। मुझे बताओ बेप्स तुमको समझा कि नहीं, याद हुआ कि नहीं? बेप्स के एक्शन प्लान बोल रहा हूँ तुमको, देखो याद आएंगे तुमको। BEPS action plan 1 equalisation levy, ठीक है, BEPS action plan 4 94 B, 5 115 B B F, 6 तो मुझे भी याद नहीं, लिमिटेशन ऑफ बेनिफिट मत याद करो, 7 एजेंट 007 बिजनेस कनेक्शन एजेंट, ठीक है, 13 टीपी डॉक्यूमेंटेशन, 15 एमएलआई और 2 हाइब्रिड मिसमैच अरेंजमेंट्स। तुमको सेकंड वाला तो अच्छे से याद नहीं होगा, बाकी सब याद होगा। याद है? याद है ना? ओके बेटा, okay okay, nice nice nice. अब देखो तुमको ब-, बेटा कुछ चीज़ें बतानी मुझे, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं अपन, टैक्स ट्रीटीज का इंटरप्रिटेशन, ठीक है। मुझे यहाँ तक बताओ समझ में आ रहा है कि नहीं और जम रहा है कि नहीं, ठीक है। और अपने को 25 मिनट लगने वाले हैं और दोनों चैप्टर खत्म हो जाएंगे। थोड़ा सा पढ़ना, ज़्यादा नहीं पढ़ना है इसमें। क्वेश्चन पढ़ाऊंगा और दो तीन चीज़ें पढ़ाऊंगा इसमें, पढ़ लेना मेरे साथ, ठीक है। समझ में आ रहा है क्या बेटा? डीआरसी वीडियो नवंबर 22 का यूज़ कर सकते हो तुम लोग, जो डीआरसी का वीडियो है नवंबर 22 को यूज़ कर सकते हो आराम से। वही सब है इस बार भी, ठीक है, वही सब है, यूज़ कर सकते हो, बिल्कुल यूज़ कर सकते हो, प्लीज़ यूज़ कर लो उसको। Very easy, very easy, very easy, yes, ठीक है, ओके। आगे बढ़े अपन, आगे बढ़े। अब देखो अपन चैप्टर 6 कर रहे हैं, application and interpretation of tax treaties. अब ये क्या है सर? टैक्स ट्रीटीज मतलब क्या होती है सर? देखो टैक्स ट्रीटीज मतलब डी टी डबल ए, ठीक है। अब उसका एप्लीकेशन एंड इंटरप्रिटेशन समझना है अपने को। अब क्या होगा सर कि application and interpretation of tax treaties मतलब डी टी डबल एज में समझने में अगर दिक्कत आ रही है तो उसको अप्लाई कैसे करना है, उसको इंटरप्रेट कैसे करना है, इस बारे में बात कर रहा होगा ये चैप्टर, है ना। जहां समझने में दिक्कत आ रही है वहां कैसे अप्लाई करना है, क्या इंटरप्रेट करना है, सिर्फ इस बारे में बात कर रहा है चैप्टर। तो अपन क्या करेंगे, कुछ अपन रूल बनाएंगे कि इसको ऐसे इंटरप्रेट करना है, उसको वैसे इंटरप्रेट करना है, उसको ऐसे समझना है, उसको वैसे समझना है। कुछ अपन एप्लीकेशन के रूल बनाएंगे कि अगर ये नहीं समझा तो ऐसा अप्लाई कर दो, अगर वो नहीं हुआ तो वैसे अप्लाई कर दो, ये अपन करेंगे। तीसरी चीज़ अपन और क्या कर सकते हैं सर, अगर अपने कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो अपन क्या कर सकते हैं, अपन बाहर की चीज़ों की हेल्प ले सकते हैं कि बाहर कैसे अप्लाई हुआ है, दूसरी जगह पे कैसे अप्लाई हुआ है, राइट, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं इस चैप्टर में, अपन वही पढ़ेंगे, है ना। तो बहुत ईजी चैप्टर है।
देखो दो चीज़ें होती है, एक होता है जुरिडिकल डबल टैक्सेशन, एक होता है इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन। ठीक है, economic double taxation happens when the same transaction, item of income or capital is taxed in two or more states but in the hands of different person because of lack of subject identity. मतलब दो लोगों के हाथ में अलग-अलग एक income tax हो गई। ठीक है, मतलब एक इनकम दो लोगों के हाथ में अलग-अलग टैक्स हो गई, सिंपल सी बात। मान लो डिविडेंड में बाहर की कोई कंट्री है जहाँ पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन में डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स लगता है, ठीक है, तो बाहर की कंपनी ने इंडिया के शेयर होल्डर्स को डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट की, ठीक है। अब बाहर कंपनी ने जब डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट की तो उस पर कंपनी ने क्या भरी, उस पर कंपनी ने डीडीटी भर दी, डीडीटी पे कर दी, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स, बाहर कंपनी की बात कर रहा हूँ। और इंडिया में शेयर होल्डर्स के हाथ में जब डिविडेंड आया तो इंडिया में शेयर होल्डर्स ने भी डिविडेंड पे टैक्स भर दिया, क्योंकि इंडिया में डिविडेंड तो क्या है, कैसे टैक्सेबल है, शेयर होल्डर्स के हाथ में। तो देखो ये दो लोग के हाथ में अलग अलग इनकम, मतलब सेम इनकम दो बार टैक्स हो गई, सेम इनकम डिविडेंड इनकम दो लोग के हाथ पर टैक्स हो गई। तो इस बारे में बात करता है कौन, इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन। और जुरिडिकल डबल टैक्सेशन क्या होता है, when source rule overlaps double taxation may arise. Tax is imposed by two or more countries as per their domestic laws in respect of same transaction. Income arises or is deemed to arise in their respective jurisdiction. ठीक है, मतलब एक जगह रेसिडेंस रूल से लग जाता है एक ही पर्सन के हाथ में दो बार, एक जगह रेसिडेंस रूल और एक जगह सोर्स रूल, जो अपन नॉर्मल डी टी डबल ए पढ़ते हैं, वो हम क्वेश्चन जो करते हैं वो ये करते हैं जुरिडिकल डबल टैक्सेशन। और इकोनॉमिक डबल टैक्सेशन क्या होता है कि दो लोग के हाथ में टैक्स हो रही है इनकम, एक ही इनकम, यहाँ पे एक इनकम दो बार टैक्स हो रही है एक ही के हाथ में, समझ गया? ठीक है। साक्षी तो क्या बोल रही है, hello sir, feel so surreal to see you live, qualified in November and DT में तो you are a saviour, your PGP and small chapters, just love the videos from 33 to 56, you are my favourite. Thank you Sakshi बेटा, थैंक यू सो मच। अब देखो दो चीज़ और पढ़नी है इसमें, टाइप्स ऑफ डी टी क्या होते हैं, एक होता है लिमिटेड डी टी डबल ए, एक होता है comprehensive D T double A. Comprehensive मतलब क्या, जिसमें comprehensive D T double A's are those which cover almost all types of income covered by any model convention. Many a time treaty also covers wealth tax, gift tax, surtax, etc. मतलब जिसमें सब कुछ कवर्ड है वो होता है कॉम्प्रिहेंसिव डी टी डबल ए। पर लिमिटेड डी टी डबल ए मतलब क्या होगा, मतलब यार हम लोग ना किसी के साथ डी टी डबल ए में एंटर कर रहे हैं for limited things. Limited DTAAs are those which are limited to certain types of income only. Example, DTAA between India and Pakistan is limited to income from international air transport only. जैसे इंडिया पाकिस्तान का DTAA जो है वो एयर ट्रांसपोर्ट का ही है, सिर्फ सिर्फ एयर ट्रांसपोर्ट के लिए ही है, है ना। तो वो क्या है, वो इंडिया और पाकिस्तान का DTAA है, वो है कि लिमिटेड DTAA, राइट, ओके, है ना। अब आगे बढ़ते हैं।
अब नीड फॉर टैक्स ट्रीटीज क्या आई, टैक्स ट्रीटीज की जरूरत क्या पड़ी, क्यों पड़ी टैक्स ट्रीटीज की जरूरत, डीटीडब्ल्यू की जरूरत क्यों पड़ी? तो देखो पहली बात, tax treaty allocating tax right के लिए, मतलब टैक्सिंग राइट एलोकेट कर दिए कि किस इनकम को टैक्स करने का राइट किसके पास है, इसके पास या इसके पास, सोर्स कंट्री के पास या रेसिडेंस कंट्री के पास। ये राइट को हमको डिसाइड करना था, इसलिए हमने क्या किए, इसलिए हमने बनाई डीटीडब्ल्यू। दूसरी बात, elimination of double taxation, double tax avoid होना चाहिए ना भाई, उसलिए तो बनाए हैं, डबल टैक्स अवॉइड होना चाहिए, ठीक है। तीसरी बात, ensuring non discrimination between resident and non resident, हमको रेसिडेंट और नॉन रेसिडेंट के बीच में नॉन डिस्क्रिमिनेशन लाना है, मतलब ताकि ऐसा ना लगे भाई एनआर है तो उसका हम दो दो income tax करें अपन, ऐसा नहीं करना है ना, दो बार income tax नहीं करना है हमको, एक ही बार टैक्स करना है, ठीक है। तो उनके बीच में नॉन डिस्क्रिमिनेशन होना चाहिए, मतलब डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। Resolution of disputes on account of different treaty interpretation, मान लो कोई ट्रीटी में, मतलब ट्रीटी बनती है, उसका डिफरेंट इंटरप्रिटेशन होता है, उन लोग कुछ और इंटरप्रेट कर रहे हैं, हम लोग कुछ और इंटरप्रेट कर रहे हैं, तो उसमें डिस्प्यूट रिजोल्यूशन कर सकते हैं अपन। जब टैक्स ट्रीटीज बनती है तो डिस्प्यूट रिजोल्व कर सकते हैं, उसमें क्लॉज होंगे डिस्प्यूट रिजोल्यूशन के, हर ट्रीटी में क्लॉज होता है कि भाई डिस्प्यूट हुआ तो अपन क्या मानेंगे, डिस्प्यूट हुआ तो अपन ये मानेंगे वो मानेंगे, ये सब होता है, ठीक है। And assisting in collection of fair and legitimate share of tax, मतलब सबको अपना अपना शेयर ऑफ टैक्स मिलना चाहिए, अपन अपना शेयर करेंगे, दूसरा वाला दूसरा अपने आप अपना करेगा। ट्रीटी बना के अपन वही करते हैं ना भाई, तू इस इनकम का तू टैक्स रख, बाकी इनकम का मैं टैक्स रखूंगा, ये सब करते हैं अपन, ठीक है। तो नीड फॉर टैक्स ट्रीटीज ये है, राइट, ओके, ठीक है। एक वीनिया कन्वेंशन में पैक्टा सन सर्वेंदा आया था, ये सुन लो। Every treaty in force is binding upon the parties and must be followed them by them in good faith. The parties to the treaty should not dishonour their international commitments with each other by retrospectively amending their domestic laws or by not abiding by treaty terms. देखो ट्रीटी जो बाइंडिंग है ना, उनको उनको मतलब जो भी ट्रीटी है बनी हुई है, एक दोनों पार्टी बाइंडिंग होती है और दोनों क्या करना चाहिए उसको, दोनों गुड फेथ में लेना चाहिए, दोनों को उसको गुड फेथ में लेना चाहिए। ये पैक्टा सन सर्वंदा, ये अगर पूछा ना तुमसे, कभी गलती से पूछ सकता है, एक बार मैंने देखा नहीं क्वेश्चन इसलिए याद आ गया मुझे। पैक्टा सन सर्वंदा पूछा ना, मतलब क्या है कि भैया देखो दो जो ट्रीटी बनी ना वो दोनों बाइंडिंग है, पहली बात दोनों बाइंडिंग है और दोनों को उसको लेना चाहिए गुड फेथ में, गुड फेथ में फॉलो करना चाहिए, सिंपल सी बात, और कोई बात नहीं है, ठीक है। और उनको अपने मतलब डिसऑनर नहीं करना चाहिए ट्रीटी को, और अपने लॉज अमेंड नहीं करना चाहिए, ठीक है, या फिर ट्रीटी को ना फॉलो कर ऐसा नहीं करना चाहिए उनको, सिंपल सी बात है। अब तुम कुछ बातें बताना है।
ठीक है, basic principles of interpretation of tax treaty, ठीक है, basic principles of interpretation of treaty. अब क्या हुआ ना कि हमने क्या बोले, मैंने तुमको बोला था इसी चैप्टर में जब आप इंटरप्रिटेशन करोगे तो हम कुछ रूल्स बनाएँगे कि भाई इसको ऐसा मानेंगे, इसको ऐसा इंटरप्रेट करेंगे, उसको वैसा इंटरप्रेट करेंगे। तो कुछ बेसिक रूल है जो उन्होंने बनाए हुए हैं, ठीक है। अब ये पूछता है क्या क्या, देखो पहली बात golden rule, objective interpretation. Any term और word should be interpreted keeping its objective और ऑर्डिनरी और लिटरल मीनिंग इन माइंड। देखो आपको ना किसी भी ट्रीटी में जो बात लिखी हुई है उसको ऑब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन करना है भैया। मतलब क्या, जो भी टर्म या वर्ड को आप इंटरप्रेट कर रहे हो आपको ये दिमाग में रखना है बात कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, ऑर्डिनरीली क्या मीन करता है, जनरली क्या मतलब होता है उसका, और लिटरल मीनिंग क्या है उसका। ये सब देख के आपको क्या करना है, इंटरप्रेट करना है ट्रीटी को। पहली बात ऑब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन, इसको यूज कर सकते हो आप। दूसरा subjective interpretation, terms of treaty are to be interpreted according to the common intention of the contracting parties at the time of treaty was concluded. The intention must be ascertained from the words used in treaty and the context thereof. ठीक है, आपको सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन, अब देखो ये हर जगह सारे यूज नहीं कर सकते, कहीं पे आप ऑब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन यूज करोगे, कहीं पे आप सब्जेक्टिव इंटरप्रिटेशन यूज करोगे, ठीक है। तो क्या बोल रहा है ये कि भाई तुम ट्रीटी के जब टर्म्स को इंटरप्रेट कर रहे हो ना, तुमको कॉमन इंटेंशन देखना है पार्टीज का कि भाई उन लोगों ने क्या सोचे उस टाइम पे, उनका कॉन्टेक्स्ट क्या था ये बनाने का, ये तुमको देखना है, ठीक है। ट्रीट ये क्या है, टेलियोलॉजिकल और purposive interpretation. Treaty is to be interpreted as so as to facilitate the attainment of the aims and objectives of the treaty. The approach, this approach is also known as objects and purpose method. ठीक है, हमको ऐसे इंटरप्रेट करना है कि हमको जो एम थे ट्रीटी के और जो ऑब्जेक्टिव थे वो अचीव हो जाए, वो अटेन हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट, द प्रिंसिपल ऑफ इफेक्टिवनेस, ये क्या बोलता है कि भैया a treaty should be interpreted in a manner to have effect rather than to make it void. तुमको ऐसे ट्रीटी को इंटरप्रेट करना है कि भाई वो इफेक्टिव रहे। तुमको, तुमने उसको इंटरप्रेट करके वॉइड बना दिया तो क्या मतलब है, तो मतलब ही नहीं है ना। तुमने अगर इंटरप्रेट किया और उसको वॉइड बना दिया तो क्या मतलब, तो कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ कंटेम्पोरनिया एक्सपोजिटो। ये क्या बोलते हैं, आता भी है बेटा, ये आता है, ठीक है। A treaty's terms are normally to be interpreted on the basis of their meaning at the time the treaty was concluded. However, this is not a universal principle. अब ये आता है कई बार कंटेम्पोरनिया एक्सपोजिटो, ये सिर्फ टाइम के बारे में है। क्या बोलता है ये कि भैया तुम ट्रीटी को ऐसे इंटरप्रेट करो जब वो जिस टाइम बना था उस हिसाब से ट्रीटी इंटरप्रेट करो। आज से दस साल पहले बना था ना, तो टेन ईयर्स पहले इस चीज़ का मतलब क्या होता था, उस हिसाब से तुम इंटरप्रेट करो। आज दस साल बाद, टेन ईयर्स बाद उसका इंटरप्रेट बदल सकता है, उसका जो ऑब्जेक्टिव था उस मतलब वर्ड्स को बदल सकता है, मतलब मीनिंग बदल सकती है, पर उस टाइम पे इस वर्ड्स की ऐसी मीनिंग है तो वो तुम देखो और उस हिसाब से इंटरप्रेट करो, ठीक है। नेक्स्ट है liberal construction. It is general principle of construction with respect to treaties that they shall be liberally construed so as to carry out the apparent intention of parties. देखो अपने को लिबरली देखना है उसको, अपने को वो रिजिड, रिजिड नहीं होना है, उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं करना है, हमको उसको लिबरली देखना है और हमको जिससे हम कैरी आउट कर सके कि इंटेंशन क्या था पार्टीज का जब ट्रीटी बनाया उन्होंने, ठीक है। Integrated approach, any provision should not be interpreted in isolation, rather the entire treaty should be read as a whole to arrive at its purpose and object. मतलब क्या बोला इसने कि भाई ट्रीटी को ना तुम एक क्लॉज को मत देखो, ठीक है, उसको आइसोलेशन मत देखो, पूरी साथ में पढ़ो ट्रीटी को और साथ में ही उसको इंटरप्रेट करो। तुम एक पॉइंट को पकड़ के उसको इंटरप्रेट करोगे सही नहीं है, ठीक है। Reasonableness and consistency. Treaty should be given an interpretation in which the reasonable meaning of words and phrases is preferred and in which a consistent meaning is given to different portion of instrument. ठीक है, तो भाई देखो भाई रीजनेबल तुम्हारी जो मीनिंग तुम इंटरप्रिटेशन निकाल रीजनेबल होना चाहिए, और तुमने एक जगह एक मीनिंग निकाले तो दूसरी जगह भी वही सेम मीनिंग निकालो, तुम्हारी बातें कंसिस्टेंट होना चाहिए, राइट। तुम ऐसा नहीं एक जगह कुछ और मीनिंग निकाल रहे हो, दूसरी जगह कुछ और मीनिंग निकाल रहे हो, ऐसा मत करना बेटा, है ना, ऐसा नहीं करने का। जो एक जगह मीनिंग निकाल रहे हो दूसरी जगह भी सेम मीनिंग निकालो, है ना, <clears throat> right, okay okay sir okay, ठीक है। अब देखो extrinsic aids to interpretation of a tax treaty. अब सर एक्सट्रिंसिक एड्स क्या है, देखो अब ये तो था क्या, ये बेसिक प्रिंसिपल था ट्रीटी को इंटरप्रेट करने का कि तुम ऐसे इसको मानो, इसको वैसा मानो, उसको वैसा मानो। ये क्या था, ये बेसिक प्रिंसिपल था इंटरप्रिटेशन ऑफ अ ट्रीटी का। अब कुछ हमको समझ में आ ही नहीं रहा है तो हम बाहर से मदद लेते हैं ना, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो हम एक्सट्रिंसिक एड्स लेते हैं ना, बाहर से मदद लेते हैं ना। क्या मदद लेंगे अपन, देखो अपन देखेंगे provision in parallel tax treaties. मतलब देखो अपनी कंट्री इंडिया दुबई की ट्रीटी है, पैरेलल देखते हैं अपन, मान लेते हैं नेपाल और सिंगापुर की ट्रीटी, ठीक है, वो हमारे जैसे पैरेलल टैक्स ट्रीटी है और हमारी जो कंट्री ट्रीटी है ऑलमोस्ट सेम उनके साथ, तो उन्होंने इस पॉइंट पे क्या किया है, उन्होंने इस पॉइंट का सॉल्यूशन क्या दिया है वो देखते हैं, उसकी मदद लेके अपन क्या अपना सॉल्यूशन निकाल सकते हैं क्या, वो देखते हैं। उससे अपन अपन इंटरप्रेट कर सकते हैं कि अपन भी इस कंडीशन में, इस सिचुएशन में क्या इंटरप्रेट करें। सिंपल बात। दूसरी बात, इंटरनेशनल आर्टिकल्स, एसेज, रिपोर्ट्स। अपन ना अपने को डाउट है अगर अपनी ट्रीटी में, इंटरप्रिटेशन में, तो अपन इंटरनेशनल आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं, इंटरनेशनल एसेज देख सकते हैं, रिपोर्ट्स देख सकते हैं कि इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स ने जो आर्टिकल लिखे हैं, एसेज लिखे हैं, रिपोर्ट लिखे हैं, उसमें उन्होंने इस चीज़ को क्या इंटरप्रेट किया है, उसकी मदद ले सकते हैं, ठीक है। Third, protocol.
फोर्थ है प्रियम्बल। प्रोटोकॉल क्या होता है sir? Protocol is like a supplement to the treaty. अभी इंपॉर्टेंट है, पूछता भी है बार बार। प्रोटोकॉल मतलब एक सप्लीमेंट ट्रीटी का, मतलब ये हमारी ट्रीटी है, ये हमारी ट्रीटी है पूरी, इतनी बड़ी ट्रीटी है अपनी। तो ना अपन ने क्या किए, ट्रीटी के पीछे दो पेज का अपन ने, दो पेज कहाँ से लाऊं मैं, ये दो पेज है मान लो, ट्रीटी के पीछे दो पेज का अपन ने क्या लगा दिया, प्रोटोकॉल लगा दिया। ये ट्रीटी सामने से इसके पीछे दो पेज का प्रोटोकॉल लगा दिया। अभी क्या हो गया, ये ट्रीटी में ऐड हो गया, ये ट्रीटी में ऐड हो गया, ठीक है। तो it is like a supplement to the treaty. Pencil कहाँ गई, हाँ ये रखिए। <laughs> It is like a supplement to the treaty. Protocol is like a supplement to the treaty. In many treaties, in order to put certain matters beyond doubt, there is a protocol annexed at the end of treaty which clarifies borderline issues. तो हमने ट्रीटी के आखिरी में इसको ऐड कर दिया, ठीक है, जिससे अपन कुछ बातें क्लैरिफाइड नहीं है ट्रीटी में, तो इसको अपन ऐड करके क्या करेंगे, कुछ चीजें क्लैरिफाई कर देंगे, ठीक है, कुछ बॉर्डरलाइन इश्यूज जो है वो क्लैरिफाई कर देंगे, ठीक है। अब सब प्रोटोकॉल को ट्रीटी का पार्ट माना जाता है क्या? प्रोटोकॉल क्या ट्रीटी का, ट्रीटी का अलग लगाया अपन ने, तो क्या ये ट्रीटी का पार्ट है? यस। अब protocol is an integral part of treaty and has the same binding force as the main clauses therein. इसका भी सेम बाइंडिंग फोर्स है, ध्यान रखना। ऐसा नहीं बाद में लगाया तो इसको इज्जत नहीं मिलेगी, इसको भी फुल इज्जत चाहिए, ठीक है। अभी प्रोटोकॉल बन गया है। Protocol to India France treaty contains the most favoured nation clause, thus one must refer to protocol before arriving at any final conclusion in respect of any tax treaty provision. तो भाई किसी ट्रीटी में अगर कोई भी वो लगा हुआ है आपका सप्लीमेंट, तो आपको ना फाइनल आपका वो जो कंक्लूजन अराइव होने से पहले आपको एक बार क्या करना है, एक बार रेफर करना है प्रोटोकॉल में, ठीक है। अब प्रियम्बल क्या होता है? प्रियम्बल <clears throat> ये ट्रीटी के पहले होता है, प्रोटोकॉल ट्रीटी के बाद होता है, प्रियम्बल ट्रीटी के पहले होता है। क्या होता है ये sir? Preamble to tax treaty could guide in interpretation of a tax treaty. As mentioned above, in case of Azadi Bachao Andolan, the Apex Court observed that preamble to Indo-Mauritius Double Taxation Avoidance Treaty recites that it is for encouragement of, ठीक है, ठीक है, ठीक है। बेसिकली क्या होता है sir, preamble is guide to interpretation of tax treaty. शुरू में होता है गाइड होता है, उसमें लिखा रहता है भाई तुम इसको ऐसा मान सकते हो, उसको वैसा मान सकते हो, इस चीज़ को ऐसा मान सकते हो, तो गाइड होता है और शुरू में लगा होता है, ठीक है। लास्ट टाइम म्यूचुअल एग्रीमेंट प्रोसीजर। अब तुमको समझ में नहीं आ रहा है, कहीं से तुम्हारी हेल्प नहीं हो रही है, तो मैं क्या करूँ? एक एम्बिगुअस प्रोविजन कोई है जिस पर तुम लड़ रहे हो, तो तुम दोनों बैठो एक टेबल पे, बायलैटरल नेगोशिएशन, नेगोशिएशन करो और एक म्यूचुअल एग्रीमेंट पे आओ कि हाँ भाई अपन इसको ऐसा मानेंगे। तो एक म्यूचुअल एग्रीमेंट प्रोसीजर होती है जिससे अपन क्या करते हैं, बैठ के ना नेगोशिएशन करते हैं और उसका अपन उसका फा-, मतलब उसको मान के अपन क्या करते हैं आखिरी में उसको अप्लाई करते हैं ट्रीटी में, ठीक है।
ठीक है। हम्म। अब देखो, एक होता है static approach versus ambulatory approach, ठीक है। एक होता है स्टैटिक अप्रोच। अब ये कुछ लोग स्टैटिक अप्रोच अपनाते हैं ट्रीटी को इंटरप्रेट करने के लिए, कुछ लोग एम्बुलेटरी अप्रोच अपनाते हैं। स्टैटिक अप्रोच मतलब रुका हुआ है अपन, क्या रुके हुए हैं अपन ट्रीटी को मीनिंग लेते हैं at the time treaty was signed. हम मीनिंग कब की ले रहे हैं? जब ट्रीटी साइन हुई थी तब की मीनिंग ले रहे हैं, मतलब स्टैटिक है अपन, रुके हुए हैं। एम्बुलेटरी हम भाग रहे हैं एंबुलेंस की तरह, मतलब meaning at the time of application of treaty provision. हम वर्तमान में जी रहे हैं, पास्ट में नहीं जी रहे हैं अपन, ठीक है, हम प्रेजेंट में जी रहे हैं। हम क्या बोल रहे हैं भाई कि हम कब अप्लाई करेंगे उसको, एप्लीकेशन कब लेंगे, जिस टाइम पर अप्लाई हो रहा है तब उसका इंटरप्रिटेशन करेंगे हम, ठीक है। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है sir, <clears throat> what do you mean by double taxation, ठीक है, तो ये बताना है पूरा, इकोनॉमिक क्या होता है, जुरिडिकल क्या होता है, बता दिया मैंने आपको, ठीक है। दूसरी बात, in addition to allocation, allocating the taxing rights and elimination of double taxation, there are various other important consideration while entering into tax treaty, elucidate, ठीक है। अब देखो क्या होता है कि ये अपन ने पढ़े हैं अभी कि टैक्स ट्रीटीज की नीड क्या क्या पड़ी, तो एक तो ये ensuring non discrimination between resident non resident पढ़े अपन ने, resolution of disputes arising on account of different interpretation of tax treaty by the treaty partners, okay, कि इन लोग भाई अगर इंटरप्रिटेशन में दिक्कत आए तो रिजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट कर सकते हैं, ठीक है, and providing assistance in collection of fair and legitimate share, legitimate share of tax, ठीक है। ये तीन पॉइंट अपन ने पढ़ लिया ऑलरेडी, ठीक है। अब इसके अलावा ना, in addition to above there are some other principle which must be considered by countries in their tax system. Normally tax system में ये चीज़ें होना चाहिए। अब ये चीज़ें क्या है ये प्लीज़ आप लोग ध्यान से सुन लो, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको समझाने वाला हूँ। ये पहली बात, equity and fairness. Same income earned by different tax payer must be taxed at same rate regardless of source of income. देखो दो लोग अगर सेम इनकम कमा रहे हैं ना, ठीक है, हो सकता है अलग अलग सोर्स से कमाए उन लोग, ठीक है, पर उनकी वो दोनों डिफरेंट टैक्स पेयर्स की सेम इनकम सेम रेट पे लगना चाहिए भाई, सेम रेट पे टैक्स होना चाहिए। नहीं तो भाई ये तो दूसरे वाले को लगेगा ना यार, मैं इनकम जो कमा रहा हूँ मेरी लग रही थर्टी परसेंट पे, दूसरा इनकम कमा रहा है उसकी लग रही टू टेन टेन परसेंट पे, कैसा अच्छा है ये, गलत बात है ना, ठीक है। इसलिए इक्विटी एंड फेयरनेस होनी चाहिए, ठीक है। Neutrality and efficiency, capital export neutrality and capital import neutrality, ये पूछता है बेटा पेपर में, ये पूछता है, ठीक है। अब कैपिटल एक्सपोर्ट न्यूट्रलिटी क्या होता है? Capital export neutrality provides that business decision must not be affected by tax factors between the country of residence and target country. <clears throat> देखो टैक्स कैपिटल एक्सपोर्ट न्यूट्रलिटी क्या बोलता है कि भाई देखो कोई बंदा अगर एक्सपोर्ट करने का प्लान कर रहा है ना, मतलब इंडिया के बाहर बिजनेस करने का प्लान कर रहा है, तो टैक्स फैक्टर से ना उसके डिसीजन चेंज नहीं होना चाहिए। मतलब ये नहीं होना चाहिए यार वहाँ ज़्यादा टैक्स लग जाएगा इसलिए मैं नहीं करता, ठीक है। <coughs> तो ट्रीटीज अपन जब भी टैक्स सिस्टम बनाते हैं, ट्रीटी बनाते हैं, तो अपने को मेक श्योर करना है कि यार बाहर के बंदे को भी ऐसे टैक्स ना लगे। बाहर का बंदा अगर इंडिया में आ रहा है, बिजनेस कर रहा है, ठीक है, दूसरे कंट्री बिजनेस करने का सोच रहा है, तो उसके बिजनेस डिसीजन अफेक्ट नहीं होना चाहिए tax factor between country of residence and country of source से, ठीक है। ये कौन कौन बोलता है? Capital export neutrality. Capital import neutrality क्या बोलता है? CIN provides that the level of tax imposed on non resident as well as resident must be similar. Capital import neutrality बोलता है कि जो आप रेसिडेंट पर टैक्स लगा रहे हो और जो आप एनआर पर टैक्स लगा रहे हो उसका सेम होना चाहिए। जो आप लेवल ऑफ टैक्स इंपोज कर रहे हो ना वो सेम होना चाहिए रेसिडेंट एंड नॉन रेसिडेंट में, वो डिफरेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। And promotion of mutual economic relation, trade and investment. In some cases, it is observed that avoidance of double taxation is not the only objective. The other objective may be to give impetus to a country's overall economic growth and development. एक मिनट बेटा, एक मिनट, ठीक है। तो mutual economic relation, trade and investment का प्रमोशन होना चाहिए, ठीक है। सचिन बोल रहे हैं सर वन सिक्सटी से सिक्सटी पे आ गए लोग। बेटा देखो क्या होता है कि जैसे रात बढ़ रही है, लेट हो रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है, तो लोग कम होंगे, सोने का टाइम हो जाता है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो बेटा बैठे हैं वो सिंसियर है, जो नहीं बैठे हैं वो भी सिंसियर है, पर वो कल देखेंगे रिकॉर्डिंग, ठीक है। पर जो बैठे हैं वो बोल रहे हैं भाई आज ही कंप्लीट करके सोएँगे अपन, ठीक है। What is general rule of interpretation under Vienna convention of law of treaties? General rule of interpretation क्या है, ठीक है। तो अपन पढ़ ले रहे हैं आंसर, पर आपको ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आ नहीं सकता, पर आप एक बार पढ़ लेना, ये आपको याद करना पड़ेगा। इसमें अपन ने कुछ कंसेप्ट नहीं पढ़े, ठीक है, आपको पढ़ाता हूँ वो पहले। पहले अपन आखिरी क्वेश्चन देख लेते हैं इसका। What are extrinsic aids to interpretation of tax treaty? तो क्या क्या है देखो, provision in parallel tax treaties, international article essays reports, protocol, preamble and mutual agreement procedure. ये क्या है? एक्सट्रिंसिक एड्स टू ट्रीटी है। थर्ड पॉइंट पढ़ रहे हैं अपन, Vienna convention of law of treaties contains general rule of interpretation. It lays the down the following general rule of interpretation. Vienna convention of law क्या बोलता है भैया? उसका जनरल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन क्या बोलता है कि भाई ट्रीटी को इंटरप्रेट करो गुड फेथ में, in accordance with the ordinary meaning given to the terms thereof in the context and in the light of object and purpose. Okay, दूसरी बात, The context of the for the purpose of interpretation of treaty shall comprise, in addition to text including its preamble and annexure, any agreement relating to treaty which was made between all the parties in connection with the conclusion of the treaty, and any instrument which was made by one or more parties in connection with the conclusion of treaty and accepted by other parties. देखो, आप जब भी ट्रीटी को इंटरप्रेट कर रहे हो ना, तो अगर दोनों ट्रीटी ने बीच के बैठ के कोई एग्रीमेंट किया है, कोई एक ट्रीटी ने इंस्ट्रूमेंट बनाया है एक जिसमें दूसरी ट्रीटी ने साइन किया है, तो ये चीज़ें भी आप इंक्लूड करो ट्रीटी, अपने ट्रीटी के इंटरप्रिटेशन में। क्या बोला मैंने, फिर से बोल रहा हूँ, मेरा गला थोड़ा खराब बेटा, है ना। क्या बोला उसने, क्या बोला भाई कि भाई जब तुम ट्रीटी को इंटरप्रेट कर रहे हो, जब तुम ट्रीटी को इंटरप्रेट कर रहे हो तो उस टाइम पे ना जो एग्रीमेंट बने थे ट्रीटी को बनाते टाइम उसको भी कंसिडर करो, और कोई तुम्हारा इंस्ट्रूमेंट बनाए जिसको एक ने बनाया है दूसरे ने साइन किया है, उसको भी तुम इंक्लूड करो, उसको भी इंटरप्रेट में, मतलब इंटरप्रेट करने में उसकी मदद लो। The following shall be taken into account together with the context in that any subsequent agreement between the parties regarding the interpretation of the treaty or application of its provision. कोई बाद में एग्रीमेंट में ना तो वो भी इसको, उसको भी इंटरप्रेट करने में लो। Any subsequent practice in the application of treaty which establishes the agreement of the parties regarding its interpretation. ठीक है, कोई अपन बाद में ऐसा करना चालू किया अपन ने, ठीक है, जो ट्रीटी बनी थी उस टाइम पे वो अपन लेके नहीं आए थे, पर बाद में अपन क्या करते हैं, अपन ने ऐसा प्रैक्टिस करना चालू किया कि भाई अपन ट्रीटी अप्लाई करते हैं इस टाइम ये तो करते हैं, ठीक है, उसको भी लेके आओ। And any relevant rules of international law applicable to relation between parties. ठीक है, a special meaning shall be given to a term if it is established that the parties are so intended. अगर एक कोई भी टर्म का स्पेशल मीनिंग है और पार्टीज उस पर उन्होंने वो कर लिया है, मतलब एग्री कर लिया, तो वो स्पेशल मीनिंग दे दो उसको। ठीक है, अब देखो यहाँ जो हुआ ना general rule of interpretation under Vienna convention, मैं आपको एक बार समझा दे रहा हूँ, ध्यान सुनना। ठीक है, पहली बात, ट्रीटी को इंटरप्रेट करना है गुड फेथ में। इसके अलावा कोई अगर एग्रीमेंट बना ट्रीटी के ट्रीटी बनाते टाइम एग्रीमेंट बना हुआ था, जब ट्रीटी बन रही थी तो एग्रीमेंट बना हुआ था, उसको भी आप लो इंटरप्रेट करते टाइम। दूसरी बात, कोई इंस्ट्रूमेंट बनाया था एक पार्टी ने और दूसरी पार्टी ने साइन किया था, उसको भी लो। तीसरी बात सर, ट्रीटी बनाने के बाद कोई सब्सिक्वेंट एग्रीमेंट हुआ पार्टी के बीच में, उसको भी पकड़ो इंटरप्रेट करते टाइम। नेक्स्ट बात, सब्सिक्वेंटली जब ट्रीटी बन गई और जो अप्लाई कर रहे हैं वो, तो अप्लाई करते टाइम हो सकता है कि दोनों पार्टीज जो है, मतलब दोनों कंट्रीज जो है, वो कुछ प्रैक्टिसेस अपनाती होगी कि इसको ऐसा करते हैं, उसको वैसा करते हैं, तो उस चीज़ को भी आप क्या करो, उसको भी आप इंटरप्रेट करने में यूज़ करो। एंड जो international laws applicable, relevant rules of international law, वो भी अप्लाई करो। और कोई टर्म को अगर पार्टीज ने मिलकर स्पेशल मीनिंग दिया है तो उसको भी इंक्लूड करो, राइट। ओके, तो बेटा यहाँ पे अपना सेकंड चैप्टर भी खत्म हो गया, इंटरप्रिटेशन ऑफ टैक्स ट्रीटीज। अब लास्ट चैप्टर पढ़ना है अपने बेटा अपने को, मॉडल टैक्स कन्वेंशन, जो बहुत ईजी चैप्टर है, उसमें दो तीन बातें पढ़ना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है, उसके बाहर नहीं आएगा उसमें भी।
अब सर मॉडल टैक्स कन्वेंशन है क्या, ये तो बता दो हमको, ठीक है। Overview of model tax conventions. Sir model tax convention मतलब कुछ टैक्स कन्वेंशन हुई अलग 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 कंट्रीज में मीटिंग हुई, उस बारे में हमको पढ़ना है, ठीक है। कुछ अलग अलग कंट्रीज में कुछ मीटिंग्स हुई, उसमें कुछ बातें निकल के आई कि इसको ऐसा करना चाहिए, उसको वैसा करना चाहिए, तो मॉडल टैक्स कन्वेंशन बन गए कि भाई इस बारे में इस चीज़ इस इस ये जो कन्वेंशन हुआ था उसमें ऐसी बात निकल के आई, इस इस कंसेप्ट में जो ये कन्वेंशन हुआ था उसमें ये बात निकल के आई, ये सब बोला हुआ है मॉडल टैक्स कन्वेंशन में। तो अपन देखते हैं अब ये <clears throat> मॉडल टैक्स कन्वेंशन के बारे में जब पढ़ रहे हैं अपन, तो उसमें दो मॉडल टैक्स ट्रीटी मानी जाती है, एक ओईसीडी मॉडल, एक यूएन मॉडल, ठीक है। एक माना जाता है ओईसीडी मॉडल और एक यूएन मॉडल। इसमें डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है अपन पढ़ेंगे आगे, ठीक है। अच्छा बेटा मैं एक मिनट का ब्रेक ले रहा हूँ, मतलब थर्टी सेकंड्स का, मैं पानी पी ले रहा हूँ, मैं गला से आवाज़ नहीं निकल रही है, अपन थर्टी सेकंड्स में रिज्यूम कर रहे हैं। जो बच्चे रिकॉर्डिंग देख रहे हैं आगे बढ़ा लो। देखो जूली बोल रही है sir hello sir, your old student here, cleared CA final November 22, just came to thank you, your revisions videos helped me a lot and also business profession adjustments. All the best to everyone having exams, sister is best. Thank you beta, thank you so much Julie. <clears throat> देखो पुराने बच्चे आते हैं और ऐसे बोलते बड़ा अच्छा लगता है, और बहुत सारे बच्चे आते हैं, देखना आप जब भी लाइव लेते हैं ना अपन तो काफ़ी बच्चे आते हैं। चलो आगे बढ़े, है ना। चलो चलो खत्म करते हैं। सॉरी सॉरी थोड़ा सा डील मतलब बीच में ऐसा इशू आया, ठीक है। मॉडल कन्वेंशन में दो तीन चीज़ें हैं, एक ओईसीडी मॉडल है, एक यूएन मॉडल है और एक यूएस मॉडल है। ओईसीडी मॉडल क्या बोलता है? Model convention between developed countries. ये किस बारे में बात कर रहे हैं? रेजिडेंस प्रिंसिपल के बारे में, ठीक है। दो डेवलप्ड कंट्रीज के बीच में कुछ कन्वेंशन होता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? UN OECD model. OECD model क्या बोलते हैं कि दो डेवलप्ड कंट्रीज के बारे में, सॉरी, दो डेवलप्ड कंट्रीज के बीच में होता है ये, एंड ये एडवोकेट करता है रेसिडेंस प्रिंसिपल, मतलब ये रेसिडेंस रूल को एम्फेसिस देता है। मतलब ये क्या बोलता है, जिस कंट्री का रेसिडेंट है उस कंट्री में income tax होनी चाहिए, ठीक है। यूएन मॉडल क्या है? Model convention between developed and developing country, ठीक है। ये है between developed and developing country, और ये किसको तवज्जो देता है, किसको तवज्जो देता है ये? ये बोलता है more emphasis on source principle.
ठीक है, more emphasis on source principle. ये बोलता है भाई हम ना जहाँ इनकम कमाया वहाँ पर टैक्स करेंगे। यूएन मॉडल बोलता है। यूएस मॉडल क्या है? ये यूनाइटेड स्टेट्स अप्लाई करता है। यूएस वाले अलग ही साले, सॉरी, ये कुछ भी करते हैं, बोलते हैं भाई हम तो हमारा ही करेंगे, हम तुम्हारा मतलब नहीं हमको, हम अपना ही करेंगे। ठीक है, ठीक है, इसमें कुछ बातें लिखी हुई है, आर्टिकल्स दिए हुए हैं, उसको पढ़ना नहीं है अपने को, कोई मतलब नहीं है, कोई काम के भी नहीं है, पेपर में नहीं आएंगे, पेपर में क्वेश्चन अपन पढ़ रहे हैं इसमें उतने ही काम के, उससे तो काम के नहीं है। ठीक है, explain briefly the significant difference between UN and OECD model tax convention. ठीक है, OECD model is essentially a model treaty between two developed countries, where UN model is a model convention between a developed country and a developing country. ये पहला डिफरेंस। यूएन क्या बोलता है? Developed developed and developing. OECD क्या बोलता है? Two developed countries. Second, further OECD model advocates the residence principle, that is it lays emphasis on the right of state of residence to tax the income. ठीक है, तो ये क्या करता है OECD मॉडल? ये रेसिडेंस प्रिंसिपल के बारे में बात करता है। ठीक है, whereas the UN model is a compromise between the source rule, source principle and residence principle, giving more weight to the source principle as against the residence principle. ये क्या है? ये कॉम्प्रोमाइज है between source and residence principle, but ये फिर भी ज़्यादा एम्फेसिस किसको देता है? सोर्स प्रिंसिपल को, giving more weight to the source principle, ज़्यादा तवज्जो ये देता है किसको? सोर्स प्रिंसिपल को। ठीक है, नेक्स्ट है when does it becomes necessary to apply the tie breaker rule, discuss the manner of application of tie breaker rule. अब टाई ब्रेकर रूल कब अप्लाई होता है, क्या चेक करते हैं अपन? देखो, मान लो एक बंदा दो कंट्री में रेसिडेंट है, एक बंदा अगर दो कंट्री में रेसिडेंट है तो क्या करेंगे? तो टाई ब्रेकर रूल का फर्स्ट टेस्ट क्या होता है कि पहले बंदे का परमानेंट होम का है वो चेक करो, क्या है ये क्वेश्चन बेटा इंपॉर्टेंट, चेक कर, मतलब लिख, ये पढ़ लेना एक बार पूरा। क्या चेक करना है? पहले परमानेंट होम का है उसका। अगर दोनों जगह परमानेंट होम है, ठीक है, तो फिर चेक करो कि उसके सेंटर ऑफ वाइटल इंटरेस्ट कहाँ है, मतलब कहाँ उसके personal and economic relation closer है, कहाँ पे उसके personal and economic relation closer है, वो चेक करो। ठीक है, पहली बात क्या बोले अपन, देखते हैं परमानेंट होम कहाँ है। अगर दोनों कंट्री में परमानेंट होम है या फिर दोनों कंट्री में नहीं है, तो आप क्या देखोगे कि उसके personal and economic relation closer कहाँ पे है, इन अदर वर्ड्स उसके सेंटर ऑफ वाइटल इंटरेस्ट कहाँ है। ठीक है, अगर उसके दोनों कंट्री में सेंटर ऑफ वाइटल इंटरेस्ट है, मतलब दोनों ही जगह personal and economic relation closer है, मान लो बीवी उसकी दोनों जगह है और दोनों जगह बिजनेस है, दोनों जगह पर्सनल रिलेशन भी है, दोनों जगह इकोनॉमिक रिलेशन भी है, ठीक है, तो फिर क्या करते हैं अपन, फिर चेक करते हैं भाई उसका हैबिचुअल अबोर्ड कहाँ पे, जनरल रहता कहाँ पे वो, उसका हैबिचुअल अबोर्ड कहाँ पे है।
अगर उसका अबोर्ड दोनों कंट्री में है, हैबिचुअल अबोर्ड दोनों जगह आता रहता है दोनों बीवियों के पास, तो अपन फिर चेक करेंगे कि कहाँ का नेशनल है वो, इंडियन नेशनल है, फॉरेन नेशनल है, जिस कंट्री का नेशनल है वहाँ का चेक करते हैं। अब ये भी इंक्लूसिव निकलता है अगर, अब वो दोनों जगह का नेशनल है, दोनों जगह का नेशनल नहीं है, तो अपन क्या बोलते हैं फिर, भाई अब तो हमको समझ में नहीं आ रहा, अब कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ निकालेगी कहाँ का ये रेसिडेंट है। तो इसको बोलते हैं अपन टाई ब्रेकर रूल। क्या बोलते हैं इसको? Tie breaker rule. फिर थर्ड क्वेश्चन है, explain the meaning of interest and fees for technical services under the UN model convention. तो वो इंटरेस्ट और एफटीएस के बारे में बताना है, ठीक है, कुछ काम का नहीं है, ठीक है। इस चैप्टर में इतना ही काम का, इतना ही पढ़ना है आपको, ठीक है। अब नवंबर 22 में ना एक अमेंडमेंट आया था जो अभी आपके सप्लीमेंट्री में दिया हुआ है, वो अपन एक बार पढ़ लेते हैं। Application and interpretation of tax treaties में आया था most forward favoured nation clause, ठीक है, उस पर क्वेश्चन भी है, ठीक है। अब मोस्ट फेवर्ड नेशन क्लॉज क्या है, ठीक है, थोड़ी देर पढ़ेंगे अपन, इसको कंक्लूड करेंगे, बस अपन पाँच मिनट बचा हुआ है, फाइव मिनट्स में खत्म हो जाएगा ये, ठीक है। सुनना एक बार ध्यान से। The protocol to India's DTAAs with some of the countries, especially European states and OECD members, ठीक है, ये क्या बोलते हैं, contains a provision referred to as the most favored nation clause. Though each MFN clause in these DTAAs has a different formulation, the general underlying provision is that if after the signature entry into force, depending upon the language of MFN clause of the DTAA with the first state, India enters into DTAA when with another OECD member state, wherein India limits its source taxation rights in relation to certain items of income, such as dividend, interest income, royalties, FTS, to a rate lower or a scope more restricted than the scope provided for those items of income in the DTAA with the first state. Such beneficial treatment should also be extended to the first state. ठीक है, though this circular through the circular, CBDT clarifies the applicability of MFN clause and benefit of lower rate or restricted scope of source of taxation rights in relation to certain items of income, such as dividend, interest income, royalties, FTS, provided in India's TTAAs with the third state will be available to first state only when the all the following conditions are met. ठीक है, अब देखो इन्हें बोला क्या, सुनो एक बार समझो क्या बोला इसने। आप लोग बोलोगे सर ये क्या है, सर ये क्या है, कुछ भी बोल रहे हैं, एकदम ईजी है। देखो इंडिया ने ना DTAA एंटर किया था कुछ कंट्रीज साथ, यूरोपियन स्टेट, OECD, ठीक है, नेदरलैंड्स, फ्रांस वगैरह के साथ, ठीक है। उसमें प्रोटोकॉल ऐड हुआ एक, उसमें क्या बोला कि देखो तुमने हमारे साथ DTAA में एंटर किया, आज के बाद, आज के बाद तुम कोई नई OECD कंट्री के साथ अगर एंटर करोगे, ठीक है, और उनको तुमने बेनिफिट दे दिया, ठीक है, और तुम हमारे बाद एंटर किए उनके साथ। देखो हमारे साथ तुमने एंटर कर लियो, सुनो एक बार ध्यान में सुनना, ध्यान में सुनना, ठीक है, तुमने हमारे साथ एंटर कर लियो, ठीक है, हमारे बाद तुम किसी और कंट्री के साथ एंटर कर रहे हो, ठीक है, ओके। अब तुम अगर उसको हमसे ज़्यादा बेनिफिट दोगे तो वो बेनिफिट हमको भी मिलना चाहिए, ठीक है। तुम लोअर टैक्स रेट लगा रहे हो या फिर अपना स्कोप रेस्ट्रिक्ट कर रहे हो, तो वो बेनिफिट दे रहे हो तुम बाद वाली कंट्रीज को ना, थर्ड स्टेट को तुम बेनिफिट दे रहे हो, तो जो हम लोग हैं हमको भी उसका बेनिफिट मिलना चाहिए, ठीक है। तो अब सीबीडीटी ने क्या बोला, हाँ ठीक है बेनिफिट दे देंगे, पर कुछ कंडीशन है, कुछ कंडीशन है। क्या कंडीशन है देखो, पहली कंडीशन क्या है, second treaty is entered into after signature entry into force of the treaty between India and first state. मतलब देखो भाई हम कब मानेंगे ये चीज़ का, जब तुम्हारे साथ हमारी ट्रीटी ऑलरेडी पहले से सिग्नेचर हो गई है और जो दूसरी ट्रीटी अपन बाद में एंटर कर रहे हैं। तुम अगर बाद में हमारे साथ करने वाले, बाद में करो तो हम क्या मतलब है, तुम्हारे साथ सिग्नेचर जो हुआ है ना हमारा वो पहले होना चाहिए, और जो हम बाद में जो एंटर कर रहे हैं उसके साथ तुम्हारे होगा। मतलब देखो जैसे, मतलब क्या है इसमें, सुनो, सुनो मतलब समझो, ठीक है। एक ये एमएफएन वाली कंट्री है, ठीक है, ओके, अपन इंडिया, सुनना ध्यान सुनना है, तुमको बहुत डिफिकल्ट लग रहा होगा पर ईजी है बहुत, ठीक है। अब इंडिया एमएफएन वाली कंट्री है, कौन सी कंट्री, कंट्री एक्स, इसके साथ अपन टीटीडब्ल्यू में एंटर किए कब, 2020 में, ठीक है। और इंडिया एंटर कर रहा है कंट्री वाई के साथ 2022 में। अब एक्स क्या बोल रहा है कि भाई तुम वाई को जब जो बेनिफिट दोगे ना वो हमको भी देना। तो सीबीडी ने क्या बोला, अगर तुमने पहले से एंटर किए हुए हो और बाद में हम किसी को बेनिफिट दे रहे हैं वो तुमको दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पर अब बाद में जो कंट्री आएगी, बाद में तुम जो बाद में कोई ओईसीडी कंट्री आई तुम्हारे साथ, अब इंडिया के साथ बाय बाद में जेड आया 2023 में, वो बोलेगा हमको बेनिफिट दो, तो ज़रूरी नहीं हम ऐसा देंगे, ज़रूरी नहीं ऐसा हम देंगे, ठीक है। मतलब बेसिकली तुम पहले तुम्हारे साथ एग्रीमेंट होना चाहिए तभी तुमको देंगे, ठीक है, ठीक है। दूसरी, the second treaty is entered into between India and a state which is a member of OECD at the time of signing treaty with it, ठीक है। अब जो वाई कंट्री है ना, ये मेंबर ऑफ ओईसीडी होना चाहिए, ठीक है।
India limits its taxing rights in the second treaty in relation to a rate और scope of taxation in respect of relevant items of income. ठीक है, थर्ड बात कि इंडिया ने, मतलब इंडिया ने कुछ ना कुछ फ़ायदा दिया होगा उसको, अपने टैक्सिंग राइट्स कम किए, अपना रेट कम किया, अपना स्कोप कम किया, ये करना चाहिए। And fourth, a separate notification has been issued by India importing the benefits of second treaty into the treaty with the first state as required by provision of section 91 of Income Tax Act. और इसका सेपरेट नोटिफिकेशन इशू करना चाहिए इंडिया को। ठीक है, तो अभी क्वेश्चन एक, क्वेश्चन क्या है, मैट्रिक्स इंक। सुनना क्वेश्चन देखो, हो जाएगा क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन है, एकदम इजी क्वेश्चन है। नहीं समझा बेटा, ये समझा कि नहीं बताओ मुझे एक बात, ये समझा कि नहीं बताओ मुझे एक बार, बोलो ये समझा कि नहीं ये पॉइंट। ठीक है, फिर क्वेश्चन समझाऊंगा मैं, नहीं समझाऊँ तो फिर समझा दूँ, कोई दिक्कत नहीं है। सर आईडीटी के एमसीक्यू के लिए क्या करना चाहिए? बेटा आईडीटी के एमसीक्यू के लिए हमारे एक, एक मेरे भैया है, ठीक है, उन्होंने वीडियो बनाए हुए हैं, ये राघव खंडेलवाल, राघव केवाल नाम से है, देखो सी ए राघव केवाल, इन्होंने 3 वीडियो बनाए हुए हैं एमसीक्यूज और केस सिनेरियोज पे, 3 वीडियो है, ये देख लो, बहुत ईजी है, बहुत बढ़िया बनाया है। मेरे भैया ये सेम बनाया मेरे जैसा, ठीक है, भैया है अपने, ठीक है। <clears throat> ये बेटा समझा कि नहीं बताओ मुझे एक बार, जल्दी बताओ, समझा कि नहीं? बोलो बोलो बोलो, कुछ बोल नहीं रहा कोई भी। रिपीट कर दूं? चलो रिपीट कर रहा हूँ बेटा एक बार, सुन लो सुन लो सुनो। मोस्ट फेवरेट नेशन क्लॉज क्या है सुन लो, ठीक है। एक मेरी गर्लफ्रेंड थी, ठीक है, गर्लफ्रेंड है मेरी, उसका नाम क्या है, गर्लफ्रेंड, पुरानी गर्लफ्रेंड है मेरी नोरा, ठीक है, ठीक है, मैं हूँ यश, ठीक है। अब नोरा को बोला यार देख नोरा, मुझे ना एक और गर्लफ्रेंड चाहिए। नोरा बोली देखो ये अलाउड नहीं है। बोला प्लीज़ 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 मुझे ज़रूरत है। नोरा बोली ठीक है। नोरा और मैं बहुत अंडरस्टैंडिंग है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूँ, ऐसा कुछ है नहीं ना। नोरा बोली ठीक है। तो मैंने एक और गर्लफ्रेंड बना लिया, कौन? जैकलीन, ठीक है। तो अब नोरा बोल रही पर तुम गर्लफ्रेंड तो बना रहे हो जैकलीन को, पर कुछ बातें हैं, ठीक है, जो तुमको माननी पड़ेगी, तभी तुम गर्लफ्रेंड बनाने दूंगी। मैं बोला हाँ ठीक है, हाँ ठीक है। तो नोरा ने क्या बोली कि जो फ़ायदे तुम जैकलीन को दे रहे हो वो मेरे को भी देना पड़ेगा, ठीक है। नोरा क्या बोली, जैकलीन को जो तुम फ़ायदे दे रहे हो, जो बेनिफिट दे रहे हो, ठीक है, वो मेरे को भी देना पड़ेगा। तो मैं नोरा को बोला हाँ ठीक है दे दूंगा, ठीक है दे दूंगा। तो पर मैं नोरा को क्या बोला, मैं कब दूंगा बेनिफिट, जब मेरा तुम्हारे साथ पहले से रिलेशन है, जो कि है। अगर मेरा तुम्हारे साथ पहले से रिलेशन नोरा, तो मैं तुमको वो बेनिफिट दे दूंगा जो मैं जैकलिन को दे रहा हूँ, पहली बात। दूसरी बात, ठीक है, मैं जैकलिन को गर्लफ्रेंड बना क्यों रहा हूँ? क्योंकि वो ओईसीडी की मेंबर है, ठीक है। जैकलिन को गर्लफ्रेंड बना रहा हूँ क्योंकि वो ओईसीडी की मेंबर है, नहीं तो नहीं बनाता, ठीक है, ठीक है, है ना। तो ओईसीडी की मेंबर है तो ही नोरा को बेनिफिट दूंगा। अगर बाहर कोई लड़की होती ना, मतलब बेसिकली जैकलिन भी नोरा से एकदम कनेक्टेड बॉलीवुड की है ना, इसलिए नोरा को वो बेनिफिट दे रहा हूँ मैं। अगर कोई बाहर का लड़का होता, बाहर की लड़की, लड़का सॉरी, बाहर की लड़की होती तो मैं वो नोरा को बेनिफिट नहीं देता, ठीक है। मतलब बेसिकली दूसरी पार्टी जो है ना, दूसरी कंट्री जो है जिसके साथ एंटर कर रहे हैं, वो ही, वो भी ओईसीडी के मेंबर होना चाहिए at the time of signing treaty with it, ठीक है। और भाई जैकलिन को मुझे कुछ फ़ायदा देना चाहिए तभी नोरा को मिलेगा ना। अगर मान लो मैंने जैकलिन के साथ डी डब्ल्यू एंटर किया, मान लो मैंने जैकलिन के साथ कुछ रिलेशन में एंटर किया और मैं जैकलिन कुछ फ़ायदा दे ही नहीं रहा हूँ, नोरा बोलेगी नहीं मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए, मैं बोलूँगा भाई मैं कुछ दिया ही नहीं उसको, तेरे को क्या कर दूँ, मतलब समझ रहे हो, मतलब कुछ फ़ायदा, मतलब कुछ टैक्स के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, तुम गलत मत समझना। मैंने जैकलिन कुछ फ़ायदा दिया ही नहीं तो क्यों दूँ, ठीक है, तो इसको कुछ फ़ायदा देना ही पड़ेगा, सिंपल। अब देखो, ठीक है, अब देखो, अब ये बात छोड़ दो, ये बहुत फालतू बात किया मैंने, अब सुनो मेरी बात <laughs> ठीक है, है ना। अब यहाँ देखो, इंडिया कंट्री एक्स के साथ डी डबल ए में है, ठीक है। इंडिया कंट्री वाई जो कि मेंबर ऑफ ओईसीडी है उसके साथ डी डबल ए में जा रही है। अब कंट्री एक्स क्या बोलती है कि भाई तुम वाई के साथ एंटर कर तो रहे हो, पर तुम वाई को कुछ बेनिफिट दोगे तो मुझे भी देना, सिंपल सी बात। तो एक्स ने, वाई, इंडिया ने क्या बोला, हाँ दे देंगे, ठीक है दे देंगे, पर इंडिया ने बोला हम कुछ कंडीशन लगा रहे हैं। पहली बात कि तुम्हारे साथ मेरा एग्रीमेंट पहले से होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात, दूसरा जो वाई बन रही है वो मेंबर ऑफ ओईसीडी रहना चाहिए। और तीसरी बात, मुझे कुछ ना कुछ फ़ायदा देना चाहिए उसको, तभी तुमको मैं फ़ायदा दूंगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखो, इजी क्वेश्चन है, ठीक है, इजी क्वेश्चन है। Matrix Inc incorporated in country X holds 26% controlling interest in Pilu Limited, ठीक है, Indian company. Pilu Limited declare dividend of 50 lakh during previous year 2023. The DAA between India and country X which came into force on 1/1/18, 1/1/18 को फोर्स में आ गया था ये, किसमें, इंडिया और कंट्री एक्स का DTAA, ध्यान देना। Provides for taxation of dividend at 15% thereafter, ठीक है, 15% डिविडेंड पे टैक्स लगाता है ये, ठीक है। Thereafter India entered into a DTAA with country Y which came into force on 15/5/2018। ये बाद में आया था, 15/5/18 को आया ये, कलर चेंज करता हूँ, 15/5/18 को आया।
The India country Y DTAA inter alia provides for concessional tax rate of 10% in respect of dividend. Country X is an OECD member since 15 and country Y is also an OECD member since 17. Mr. Jack, CFO of Matrix Inc., seeks your opinion on whether the concessional tax rate provided in DTAA between India and country Y can be availed by a resident of country X, and if so, are there any further condition to be satisfied? अब ये कंट्री एक्स क्या बोलेगी, भाई तुम कंट्री वाई के साथ डीटीडब्ल्यू में एंटर कर रहे हो और उसको डिविडेंड पे सिर्फ टेन परसेंट टैक्स लगा रहे हो, तो हमको भी लगाओ ना टेन परसेंट, ठीक है। पर हमने क्या बोला, कुछ कंडीशन है। पहली बात, सेकंड ट्रीटी जो हम इंडिया के साथ, अम, कंट्री वाई से एंटर किए, वो क्या होना चाहिए, वो, अ, should be entered into the after the signature entry into force of treaty between India and first state. जो पहले कंट्री एक्स ट्रीटी थी उसके बाद होना चाहिए, ऐसा है क्या? हाँ, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई क्योंकि ये है वन वन एटीन को, ये फिफ्टीन फाइव एटीन को, ठीक है। दूसरी बात, second treaty is entered into between India and a state which is a member of OECD at time of signing treaty with it. अब जो अपन एंटर कर रहे हैं ये भी सेटिस्फाई हो गई क्योंकि ये दोनों ओईसीडी मेंबर है, सेकंड ट्रीटी कंट्री भी ओईसीडी मेंबर है, ठीक है। और थर्ड क्या है, इंडिया ने कुछ ना कुछ बेनिफिट देना चाहिए उसको। हाँ, इंडिया कंट्री वाई को बेनिफिट दे रहा है टेन परसेंट रेट पे, तो अगर ये दोनों तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो क्या होगा, कंट्री एक्स को भी वो बेनिफिट मिल जाएगा, मतलब कंट्री एक्स को भी टेन परसेंट लग जाएगा, ठीक है। अब देखो, would your answer change if country Y had become an OECD member in the year 2020? अगर कंट्री वाई बाद में बनता ओईसीडी मेंबर, इन लोगों ने एंटर कब किया, एंटर ट्रीटी, ट्रीटी एंटर की फिफ्टीन फाइव एटीन, और कंट्री वाई बाद में ओईसीडी मेंबर बन रहा है। भाई जिस टाइम पे एंटर किया उस टाइम पे ओईसीडी मेंबर होना चाहिए था। अगर 2020 में, 2020 में वो ओईसीडी मेंबर बनता है तो क्या ये ट्रीटी अप्लाई होगी? क्या ये मोस्ट फेवर्ड नेशन क्लॉज लगेगा? नहीं, फिर तो नहीं लगेगा, फिर तो लगेगा ही नहीं, ठीक है, ओके, ये नहीं लगेगा, सिंपल, ओके। तो बड़े यहाँ पे तीनों चैप्टर खत्म होते हैं। बड़ा स्मार्ट नोट्स में ये चैप्टर नहीं है, आपको मॉड्यूल से ही पढ़ना है, जितना मैंने पढ़ाया इस चैप्टर में इतना ही पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है, है ना। तो दैट्स इट, आई होप आपको कवर हुआ, सब कुछ क्लियर हुआ। हमने ट्राई किया कम से कम टाइम में कम ट्राई करें, एक घंटे का प्लान किया था, बट बच्चे बहुत सारे फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होंगे इसको, इस हिसाब से हमने वन पॉइंट फाइव आवर्स में ख़त्म किया, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आया। अगर समझ आया तो प्लीज़ लाइक करना, प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कैसा लगा आपको, ठीक है। लाइव कमेंट में तुम बता ही रहे हो, इसके साथ आप लोग को अलग से मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कैसा लगा, पक्का पक्का, ठीक है। Thank you so much. अपन अभी रात के टू, टू, टू ए एम हो रहे हैं, ठीक है। और मैं आज दिन भर बहुत दूसरे कामों में था, इसलिए मैं सेशन ले नहीं पाया दिन भर, इसलिए मैं रात को ले रहा हूँ, ठीक है।
गौरव खंडेलवाल, ये मेरे जीजू है जो अभी शायद मुझे कमेंट कर रहे हैं, एक नंबर। <laughs> ठीक है, जीजू है साथ में, मतलब लाइव पे, थैंक यू जीजू। ठीक है, एकदम ज़बरदस्त आदमी मेरे जीजू, एकदम अपने दोस्त जैसे ही एकदम खास। ठीक है, और वसंत बोल रहे हैं sir hi sir, hope you are doing well, I clear group two in last attempt, was failing in previous attempts to secure 14 DT, but I use your book in the last attempt and the very next thing clear group 2। क्या बात है वसंत, कांग्रेट्स। ठीक है, ठीक है, थैंक यू सो मच बेटा, I hope you like the video, thank you, see you, bye, मिलते हैं। और लाइक करके जाना, ठीक है
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा, लाइक ठोकी दबा के।
बेटा। न्यू कोर्स के लिए बैच जो आएगी मई 24 के लिए न्यू कोर्स के लिए बैच आएगी, और न्यू कोर्स अनाउंस होने के बाद ही आएगी, चिंता मत करो, ठीक है। ओके बाय बाय, मिलते हैं।